सभी को नमस्ते। Ayurved Vyaspeeth Benglore शाखा के CME पुष्पमाला के तीसरे पुष्प के अंतर्गत आज हम यहाँ सभी उपस्थित हुए हैं। तो मैं वैद्य वेदा जहागीरदार आप सभी का मनपूर्वक स्वागत करती हूँ। परंपरा के अनुसार मैं वैद्य वृषाली जी से अनुरोध करूंगी कि वे धन्वंतरी स्तवन से इस कार्यक्रम का प्रारंभ करें।
नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारुभयमृत्युनाशनं दातारमीशं विविधौषधीनां शङ्खं चक्रं जलौकां दधतममृतघटं चारुदौर्भिश्चतुर्भिः सूक्ष्मस्वच्छातिरुद्यां शुकपरिविलसन्मौलिमम्भोजनेत्रं कालाम्बोदोज्ज्वलाङ्गं कटितटविलसत् चारुपीताम्बराढ्यं वन्दे धन्वन्तरिं तं निखिलगदवनप्रौढदावाग्निलीलं दावाग्निलीलं दावाग्निलीलम्।
धन्यवाद वैद्य वृषाली जी। आज के CME में केंद्रीय कार्यकारिणी की अध्यक्षा वैद्या श्रीमती रजनी गोखले जी की उपस्थिति हमें प्राप्त हुई है। मैं उनका मनपूर्वक स्वागत करती हूँ और उसी के साथ उपाध्यक्ष वैद्य श्री मल्हार जोशी सर भी उपस्थित है, मैं उनका भी स्वागत करती हूँ। तत्पूर्व वैद्या श्रीमती रजनी गोखले जी का परिचय प्रस्तुत करना चाहूंगी। वैद्या श्रीमती रजनी गोखले जी का जन्म 24 मई 1965 में हुआ। उन्होंने अपनी आयुर्वेदाचार्य की पदवी पुणे विश्वविद्यालय से प्राप्त की है एवं विद्या वाचस्पति PhD की पदवी तिलक महाराष्ट्र विश्वविद्यालय से प्राप्त की है। वर्तमान में वे नासिक महाराष्ट्र में पिछले कई वर्षों से शुद्ध आयुर्वेद की चिकित्सा कर रही हैं। आयुर्वेद व्यासपीठ की केंद्रीय कार्यकारिणी की अध्यक्षा के रूप में वह पिछले 5 वर्षों से कार्यभार संभाल रही हैं। आयुर्वेद व्यासपीठ की प्रथम महिला अध्यक्षा होने का गौरव प्राप्त कर चुकी हैं। आयुर्वेद रुग्णालय नासिक एवं चरक संकुल नासिक में अतिथि आयुर्वेदिक चिकित्सक के रूप में कार्यरत है।
Courage India for cancer patients नामक एनजीओ के साथ भी वे अनेक वर्षों से जुड़ी हैं। आयुर्वेदाचार्य पदवीधरों के लिए ब्यूटी एंड मशीन ट्रीटमेंट नामक कार्यशाला का आयोजन वे अनेक वर्षों से करती आ रही हैं। आयुर्वेद सेवा संघ नासिक की सह सचिव, संचालक सदस्य एवं सामान्य निकाय सदस्य के रूप में कार्य की जिम्मेदारी संभाल चुकी हैं। अनेक राष्ट्रीय संगोष्ठियों में एवं सम्मेलनों में विविध विषयों पर व्याख्यान एवं भाषण प्रस्तुत कर चुकी हैं। इसी के चलते अनेक संगोष्ठी एवं सम्मेलनों में वे प्रमुख आयोजिका का कार्यभार भी पूरी क्षमता से पार कर चुकी हैं। आहारातून आरोग्याकडे यानी आहार से आरोग्य तक नामक पुस्तिका का लेखन उन्होंने किया है। यशस्विनी एवं औषधि रानावनातील नामक पुस्तकों की संपादिका भी रह चुकी है। विद्यार्थियों के लिए प्रथमोपचार नामक गाइड बुक का लेखन भी उन्होंने किया है। इसी के साथ अनेक वर्तमान पत्रों में 100 से भी अधिक लेखों का लेखन उन्होंने किया है। उनके उपलब्धियों में से भी अनेक उपलब्धियों से भी वे नवाजी गई हैं, जिनमें से कुछ इस प्रकार हैं। आहारातून आरोग्याकडे नामक अपनी पुस्तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद अकादमी की ओर से हरिअनंत पुरस्कार, इसी पुस्तिका के लिए वैद्य खड़ीवाले जी का उत्तम ग्रंथ पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद अकादमी की ओर से यशस्विनी पुस्तक के लिए पद्मावती हरि पुरस्कार, ये इनमें से कुछ उनकी उपलब्धियां हैं। ऐसी बहुआयामी किंतु अत्यंत मृदुभाषी, इसका स्वयं परिचय आपको कुछ ही देर में जरूर होगा। वैद्या श्रीमती रजनी गोखले मैडम जी से मैं अनुरोध करना चाहूंगी कि वे आज हमारा मार्गदर्शन करें। वैद्या रजनी मैडम।
सभी को नमस्कार। आज की इस CME में उपस्थित केंद्रीय कार्यकारिणी के उपाध्यक्ष वैद्य मल्हार जी जोशी, आज के वक्ता वैद्य Manoj Jagtap, बैंगलोर की पूरी आयुर्वेद व्यासपीठ की टीम और उपस्थित सभी श्रोतागण, मैं आप सबका आयुर्वेद व्यासपीठ की ओर से इस CME में स्वागत करती हूँ। आप सभी को पता है कि आयुर्वेद व्यासपीठ गत 25 सालों से इस क्षेत्र में कार्य कर रहा है। सेवा, संशोधन, प्रचार और शिक्षण, ये चतुसूत्री लेकर काम आयुर्वेद व्यासपीठ का पूरे भारतवर्ष में चालू है। महाराष्ट्र में आयुर्वेद व्यासपीठ की 25 से 26 जिला शाखाएं कार्यरत हैं और महाराष्ट्र के बाहर गोवा, गुजरात, मध्य प्रदेश, केरल, राजस्थान, यहाँ भी आयुर्वेद व्यासपीठ की शाखाएं अच्छी तरह से कार्यरत है। अभी कुछ दिन पहले बैंगलोर में भी ये काम शुरू हुआ है, तो इन सभी कार्यकर्ताओं का मैं स्वागत करती हूँ। आयुर्वेद व्यासपीठ जिस क्षेत्र में काम कर रहा है उसमें महाराष्ट्र में अगर हम देखते हैं तो क्लिनिकल मीटिंग, ये जितने वैद्यों की संख्या आयुर्वेद प्रैक्टिस की ओर बढ़ी है उसमें क्लिनिकल मीटिंग का बहुत बड़ा हाथ है। ऐसा अगर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। आज महाराष्ट्र में हम देखते हैं तो बहुत सारे वैद्य आयुर्वेद प्रैक्टिस करते हैं। 25 साल पहले अगर हम देखते तो इन वैद्यों की संख्या बहुत गिनी चुनी होती थी। तो महाराष्ट्र के बाहर भी जो व्यासपीठ का प्रचार हो रहा है उसमें क्लिनिकल मीटिंग एक बहुत इम्पोर्टेंट काम रहने वाला है। तो बैंगलोर शाखा का मैं अभिनंदन करती हूँ कि उन्होंने ये अच्छी तरह से काम शुरू कर लिया है। उसी के साथ शालेय अभ्यासक्रमात आयुर्वेद, यानी जो सिलेबस स्कूल के बच्चों को पढ़ाया जाता है उसमें आयुर्वेद का अंतर्भाव किया जाए, इसके लिए भी व्यासपीठ कई सालों से प्रयत्नरत है। और अभी देखा जाए तो आयुष डिपार्टमेंट ने भी इसके लिए एक अलग कमेटी बनाई है, उसमें भी व्यासपीठ के सदस्य हैं। तो जब बड़े होने के बाद आयुर्वेद के बारे में पता चलता है तो उसके बजाय अगर स्कूल एज में ही आयुर्वेद का विचार बच्चों तक पहुंचे तो वो स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, ये जो आयुर्वेद का उद्देश्य है वो पूरा करने में सफल होंगे। दूसरा एक उपक्रम आयुर्वेद व्यासपीठ चलाता है वो है कली से कुसुम तक, यानी जो प्यूबर्टी एज में आने वाली लड़कियां हैं 7वीं से 10वीं तक, उनके लिए व्याख्यान आयोजित किए जाते हैं। और आज तक कम से कम 15 से 20 हजार लड़कियों तक महाराष्ट्र में सिर्फ यह विषय पहुंच चुका है और अब बाकी के राज्यों में भी इस पर बड़ा काम हो रहा है और इसके बहुत अच्छे रिमार्क्स या प्रतिक्रिया हम लोगों को मिल रही है। आयुर्वेद व्यासपीठ की पुस्तकें भी है जो ऑनलाइन अवेलेबल है। आप अगर इस पर देखें वेबसाइट पर तो आयुर्वेद व्यासपीठ की ये सब प्रैक्टिस में उपयोगी ऐसे बुक्स हैं। अमेजॉन पे भी ये बुक्स आज उपलब्ध हैं। और अभी जो रौप्य महोत्सव का कार्यक्रम हुआ था तो उस समय पिछले साल 9 और पुस्तकों का प्रकाशन व्यासपीठ ने किया है। तो ये सभी जो बुक्स हैं वो हैंड्स ऑन प्रैक्टिस के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हुई है।
तो इसका भी लाभ जो कुछ वैद्यगण इससे जुड़े हैं वो ले सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को और अच्छा कर सकते हैं। दूसरा ये उद्देश्य है व्यासपीठ का कि जितने भी वैद्य हैं वो एक संगठित रहे, एक दूसरे से जुड़ते रहे। तो इसके माध्यम से हम आयुर्वेद का प्रचार प्रसार बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। जिला स्तर पर, विभाग स्तर पर, केंद्रीय स्तर पर कंटिन्यूअस मेडिकल एजुकेशन यानी CME की तौर पर बहुत से कार्यक्रम व्यासपीठ के द्वारा लिए जाते हैं। कुछ वर्कशॉप्स होते हैं, कुछ स्पेशलाइज्ड विषयों पर लेकर सेमिनार्स होते हैं। तो इनकी भी जानकारी आप तक मिलती रहेगी। आप इनसे हमेशा हमेशा जुड़ते रहिए और इसका लाभ आप ले सकते हैं। दूसरा एक उपक्रम व्यासपीठ का रहता है दैनंदिनी। गत 23 सालों से हर साल दैनंदिनी का प्रकाशन होता है और हर साल उसका एक अलग विषय होता है। उस विषय के अनुसार उसमें कुछ लेख होते हैं। यानी दैनंदिनी कोई टिपिकल डायरी नहीं है, तो इसमें इंफॉर्मेशन भी है। हर पेज के नीचे भी एक इंफॉर्मेशन की लाइन इसमें लिखी रहती है, जो वैद्यों में बहुत लोकप्रिय है। इस साल का हमारा दैनंदिनी का विषय है भस्म विज्ञान कि बहुत से वैद्यगण जो है तो उनके मन में बहुत सी शंकाएं रहती हैं कि हम इसे यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, FDA का इसमें कुछ रोल है क्या या कुछ नियम है क्या। तो इसकी पूरी जानकारी इस दैनंदिनी में दी गई है। कुछ ज्ञान बिंदु भी इसमें है, जैसे कि हर महीने की एक स्पेसिफिक डेट को एक QR code दिया गया होता है, तो वो अगर आप स्कैन करते हैं तो भस्म के बारे में आपको कुछ लेक्चर्स भी उसमें मिलेंगे, कुछ वीडियो भी मिलेंगे। तो ऐसा एक पूरा इंफॉर्मेटिव रचना इसकी होती है। तो इसके माध्यम से भी आप व्यासपीठ से जुड़ सकते हैं। और मैं आज के दिन सब वैद्यों को आवाहन करती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस आयुर्वेद के कार्य में जुड़े और व्यासपीठ की जो बहती गंगा है उसमें आप सब जुड़ जाएं, ऐसे मैं कामना करती हूँ। आज मुझे इस CME के निमित्त बुलाया गया है, मैं ज्यादा समय आपका नहीं लूंगी। धन्यवाद। आयोजकों का फिर से एक बार धन्यवाद।
स्फूर्तिदायक उद्बोधन के लिए और मार्गदर्शन पर आपने आज जो हमें जो कुछ भी इतने अच्छे से उद्बोधित किया है, उसके लिए आयुर्वेद व्यासपीठ बेंगलुरु शाखा की ओर से मैं वैद्य श्रीमती रजनी गोखले जी को मनोभाव से धन्यवाद देती हूँ। और अभी इस श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज के CME के वक्ता वैद्य श्री Vd.Manoj Jagtap जी सर, वैद्य उज्ज्वला जी से मैं अनुरोध करूंगी कि वे कृपया वैद्य श्री Manoj Jagtap जी का परिचय प्रस्तुत करें। धन्यवाद।
मैं वैद्य उज्ज्वला शेलार बैंगलोर से आप सभी गुरुजनों का और वैद्यों का इस थर्ड क्लिनिकल मीटिंग में स्वागत है। तो Manoj Jagtap जी सर का जन्म 21 मई 1980 में हुआ। उन्होंने सन 2002 में अपनी आयुर्वेदाचार्य की पदवी मुंबई विश्वविद्यालय से पूरी की एवं 2007 में नागपुर विश्वविद्यालय से शरीर क्रिया विषय में पदवीोत्तर की पदवी पूरी की। शैक्षणिक अनुभव में पदवी हेतु वे 2007 से 2012 तक येरला मेडिकल ट्रस्ट के आयुर्वेदिक कॉलेज सहायक प्राध्यापक के रूप में, 2013 से 2022 तक सह प्राध्यापक के रूप में एवं 2022 से वर्तमान तक प्राध्यापक के रूप में कार्यभार निभा रहे हैं। पदव्युत्तर हेतु 2019 से वर्तमान तक सहायक प्राध्यापक के रूप में कार्यरत है। प्रशासनिक अनुभव की सूची में सर NCISM एवं MUHS के लिए विजिटेशन किए हैं। MUHS के प्री बॉटनिकल बोर्ड्स के बोर्ड ऑफ स्टडीज के सदस्य रहे हैं। आयुर्वेदाचार्य पदवीधरों के लिए कैंपस प्लेसमेंट इवेंट में प्रमुख सहायक काम संभाला है। NAAC के हेड ऑफ क्राइटेरिया के रूप में कार्यरत है। अनेक विद्यालयों के समितियों में सदस्य एवं संयोजक के रूप में कार्यरत है। CCIM, Ayush एवं MUHS में इम्पैक्ट फैक्टर का निरीक्षण किए हैं। अनेक राष्ट्रीय संगोष्ठी एवं कार्यशालाओं में उपस्थिति, MUHS का अनेक कार्यशालाओं में कोर्सेस पूर्ण किए हैं। अतिथि वक्ता के रूप में इनके व्याख्यान एवं आर्टिकल प्रस्तुति का सूची बहुत ही लंबी है। इसी के साथ अनेक अवसरों पर अध्यक्ष पदभार भी संभाला है। अनेक हेल्थ कैंपस के सलाहकार भी रह चुके हैं सर। 2014 में 6th WAC में पेपर प्रेजेंटेशन, 2016 में 7th WAC में पोस्टर प्रेजेंटेशन, 2018 में 8th WAC में पेपर प्रेजेंटेशन, 2019 में आयुर्निर्बोध में पेपर प्रेजेंटेशन, 2015 में नियोनेटोलॉजी इन आयुर्वेदा पर पेपर प्रेजेंटेशन, 2022 के आयुर्वेद व्यासपीठ के नागपुर के अंतरराष्ट्रीय संगोष्ठी के वैज्ञानिक समिति के समन्वय रहे हैं। संगठन जिम्मेदारियों में वे नई मुंबई आयुर्वेद व्यासपीठ के अध्यक्ष रह चुके हैं। आयुर्वेद व्यासपीठ कोकण विभाग के सदस्य, आरोग्य भारती कोकण प्रांत के सह सचिव, Yerla international journal of Ayurvedic system of medicine के एग्जीक्यूटिव संपादक रह चुके हैं।
वे रचनात्मक अध्ययन ऑफ अवयवा नामक पुस्तिका के लेखक भी हैं। करियर ऑफ BMS नामक पुस्तिका में इनकी लिखित करियर इन एकेडमिक अध्ययन उपलब्ध है। उपलब्धियों की सूची में 2019 के WSC का best academic under 40 by Nirog street का पुरस्कार सर को मिल चुका है। 2018 के 8th WSC का बेस्ट ओरल प्रेजेंटेशन पुरस्कार, नासिक के आयुर्निर्बोध का 2 second prize for paper presentation, 2022 के best research article award for article in Ayurveda Patrika, 2023 में आयुर्वेद विज्ञान मंडल का बेस्ट बुक अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं। मैं आदरणीय वैद्य Vd.Manoj Jagtap जी सर से अनुरोध करना चाहूंगी कि वे आज का जो विषय है Ayurvedic aspect of modern lifestyle induced diseases, जो जिसे हम ग्रंथ में अनुक्त व्याधि भी कहते हैं, इस विषय पर हमें संबोधित करें।
सर्वप्रथम तो आज के आयुर्वेद व्यासपीठ बंगलूर शाखा द्वारा आयोजित इस तृतीय रुग्णानुभव चर्चा सत्र में उपस्थित सभी आप वैद्यजनों का, हमारे आयुर्वेद व्यासपीठ के अध्यक्ष वैद्य रजनीताई गोखले जी का, हमारे उपाध्यक्ष मल्हारराव जोशी सर का, हमारे आयुर्वेद व्यासपीठ के प्रदीप मादनाइक सर एवं सभी मान्यवर, आप सभी का मैं यहाँ पे स्वागत करता हूँ, आप सभी को प्रणाम करता हूँ और आप सभी की अनुमति से मैं अपने व्याख्यान को शुरुआत करता हूँ। ये मेरा एक सपना है कि आगे आने वाले कुछ सालों में हमारे आयुर्वेद को नोबेल प्राइज मिले, क्योंकि पिछले गत वर्षों में देखा जाए तो जिन जिन विषयों के लिए संशोधन के लिए नोबेल प्राइज मिला है, तो सूक्ष्मता देखने पर कुछ विषय आयुर्वेद से जुड़े हैं। जैसे 2016 में जो ऑटोफैगी का संशोधन हुआ उसके लिए नोबेल प्राइज मिला। ऑटोफैगी हम सभी जानते हैं कि हमारे जो माइक्रो लेवल पे, हमारे सेल्यूलर लेवल पे हमारे शरीर की या हमारे उस सेल की क्षमता होती है कि हमारे शरीर में हानिकारक जो तत्व है उनको हम स्वयं नष्ट करें। और सबसे बड़ी बात यह कही गई कि अगर हम एक एनहांस फास्टिंग अगर करते हैं, हम कुछ समय तक अगर उपवास करते हैं, तो उससे ऑटोफैगी को चालना मिलती है और हमारे शरीर का एक तरीके से माइक्रोस्कोपिक लेवल पे शोधन होता है। तो ये चीजें तो हम आयुर्वेद में लंघन करके जानते हैं। जैसे हम यहाँ बताया गया है कि हमारे शरीर में लाघवता लाने वाला लंघन कहा गया है और उसके जो प्रमुख प्रकार है उसमें पिपासा है, मारुत सेवन है, आतप सेवन है, पाचन है, उपवास है, व्यायाम है, ये सारी चीजें लंघन में आती है। तो उपवास जो हम कहते हैं ये कहीं ना कहीं ऑटोफैगी को बढ़ाता है और इसीलिए हमारे आयुर्वेद में या हमारे संस्कृत में भी उपवास का बहुत बड़ा महत्व है। तो ये सारी चीजें आयुर्वेद से जुड़ी हुई है, लेकिन संशोधन आधुनिक शास्त्र में हुआ और नोबेल प्राप्त हुआ।
एक और उदाहरण, फर्स्ट ईयर के BMS के हम श्लोक याद करते हैं दोषों के बारे में कि ते व्यापिनोपि हृन्नाभिरधो ध्वध्व संश्रयाः वयो अहोरात्रि भुक्तानां त्यंत मध्याधिका क्रमात्। ये तो हम पढ़ते हैं, लेकिन 2017 में सिकार्डियन रिदम करके संशोधन हुआ। हमारे शरीर में विभिन्न समय के अनुसार शरीर में विभिन्न फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज होती है, उसको सिकार्डियन रिदम नाम दिया गया और उसे नोबेल प्राइज मिला। वही तो आयुर्वेद कहता है कि सुबह के शुरू में जो है हमारे शरीर में कफ, पित्त, वात, ये क्रम से हमारे वय में, हमारे दिन में, रात में, इनके क्रम से जो है गति दिखती है। ये सारी चीजें जो है कि आयुर्वेद में होते हुए भी कहीं ना कहीं हम इसको पूरे समाज के सामने लाने में असमर्थ रह रहे हैं और आधुनिक शास्त्र जो है उसके बारे में संशोधन कर रहा है। हमारा आज का विषय जो आप सभी ने देखा होगा, जाना होगा कि Ayurvedic aspect of modern time lifestyle disorders, आज के समय में जो विभिन्न व्याधियां हमें क्रम प्राप्त हो रही है तो इनका आयुर्वेदिक विचार हम कैसे करें, क्यों करना है? Because Ayurveda is an emerging as an alternate to current system of the treatment. All over world की बात करेंगे तो जो टिपिकल जो मॉडर्न सिस्टम है ट्रीटमेंट का वो एक नंबर पे है, उसके बाद चाइनीज सिस्टम जो है अल्टरनेटिव वो दूसरे क्रम पे है और आयुर्वेद का नंबर काफी पीछे है। ने आयुर्वेद शास्त्र से ये सारी चीजें चुराई है, लेकिन हमारे आयुर्वेद के जो विषय है उनको आधुनिक संशोधक कहीं ना कहीं सिद्ध कर रहे हैं और उसे प्राइज मिल रहा है। तो हम आयुर्वेदाचार्यों ने इस पे काम करना है, ये मेरा कहने का। So what is the need of the topic? Because हम सभी जानते हैं कि आयुर्वेदा अभी मॉडर्न जो टिपिकल सिस्टम है ट्रीटमेंट की या फिर चाइनीज मेडिसिन जो है, इनके पीछे पीछे आयुर्वेद का भी हम कह सकते हैं कि तीसरा नंबर है। पूरी दुनिया में अभी आयुर्वेद का नाम जो है बढ़ रहा है। अभी कोविड का उदाहरण हमने देखा कि 2 साल पहले अचानक से जो कोविड आया तो उस वक्त एक नया व्याधि, नए लक्षण और फिर इसके लिए दवाई उपलब्ध नहीं, ऐसी अवस्था में हमने आयुर्वेद ने बहुत अच्छी तरीके से कोविड को हमने टैकल किया। हमारे आयुर्वेदिक दवाइयों ने इम्यून सिस्टम से लेके रेस्पिरेटरी सिस्टम तक सारी चीजों पे काम करके अनेक रुग्णों के प्राण बचाए, कॉम्प्लिकेशंस, नंबर ऑफ कॉम्प्लिकेशंस कम किए और ये संशोधन में भी सिद्ध हुआ है, पब्लिश भी हुआ है कि जिन्होंने आयुर्वेदिक दवाइयां ली उनमें जो है नंबर ऑफ कॉम्प्लिकेशंस या डेथ्स काफी कम रहे।
तो ऐसी नई नई व्याधियां तो आती रहेंगी, अभी पता नहीं, अभी ऑलरेडी जैसे हम सभी जानते हैं कि इसराइल और पैलेस्टीन में संघर्ष चल रहा है, तो आगे चल के ये चीजें बढ़ सकती है। केमिकल वॉरफेयर, बायोलॉजिकल वॉरफेयर भी शायद कुछ सालों में हम देख सकते हैं। तो ऐसी अवस्थाओं में क्या आयुर्वेद उसके लिए एक सॉल्यूशन रखता है? यह पूरी दुनिया का सवाल है। हमारे रुग्ण भी कई बार पूछते हैं कि आयुर्वेद में क्या इसका कोई जवाब है। बहुत बार मॉडर्न डायग्नोसिस लेके रुग्ण हमारे पास आते हैं, सर मुझे पिछले 10 सालों से XYZ condition है, मुझे आयुर्वेदिक दवाई चाहिए। या कुछ ऐसे भी होते हैं हमारे रुग्ण की, सर ये चीज़ अभी डायग्नोस हुई है लेकिन मुझे इसके लिए एलोपैथिक दवाई नहीं खानी, मुझे एंटीबायोटिक नहीं खानी या फिर एंटी हाइपरटेंसिव दवाई नहीं खानी, मुझे आयुर्वेदिक दवाई आप दीजिए। तो ऐसी अवस्थाओं में हम कैसे विचार करेंगे, यह आज के व्याख्यान का हम विषय रखते हैं। आयुर्वेद में जिस विषय को वर्णन नहीं है उसे अनुक्त कहते हैं। अनुक्त यानी अनुक्त न उक्ता है। तो किसी शास्त्र में कोई चीज का अगर वर्णन नहीं है तो उसके कुछ कारण हो सकते हैं। जैसे सबसे पहले कि शास्त्र भिन्नता, दो अलग अलग शास्त्र है, एलोपैथी का मॉडर्न साइंस अलग है, आयुर्वेद का शास्त्र अलग है, तो दोनों में भिन्नता होने से कोई चीज एक शास्त्र के लिए अनुक्त हो सकती है। दोनों शास्त्रों की लेखन पद्धति या फिर वर्णन पद्धति अलग होती है। अभी मैं शरीर रचना का प्राध्यापक हूँ तो मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा कि जैसे फर्स्ट ईयर में हम पढ़ते हैं कि हमारे शरीर में मॉडर्न साइंस कहता है कि 206 बोन्स होते हैं और आयुर्वेद में वर्णन प्राप्त है कि 300 या फिर 360 बोन होते हैं। चरक या सुश्रुत का वर्णन थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो ये भिन्नता क्यों है? तो इसीलिए है कि हमारे आयुर्वेद शास्त्र में हमने कार्टिलेज को भी एज अ बोन काउंट किया है, टीथ को भी एज अ बोन काउंट किया है, या फिर जैसे एक रिब है उसको हमने 3 पार्ट्स में काउंट किया है। तो इसलिए यह संख्या बढ़ के 300 से 206 से लेके 300 तक हुई है। तो ऐसे अलग अलग शास्त्रों के लिखने की अपनी मर्यादा होती है, वर्णन की मर्यादा होती है। रोगों की संख्या बहुत ज्यादा है दुनिया में, अगर हम देखा जाए तो संख्या उनकी गणना करना बहुत मुश्किल है और उतने ही उनके कारण अलग अलग है। हमारे यहाँ बहुत अच्छा कंसेप्ट है अंशांश संकल्पना। जो अंशांश संप्राप्ति हम देखते हैं, कहते हैं कि कोई एक पर्टिकुलर दोष की अगर वृद्धि होती है तो वो किस गुण से हुई। वात वृद्धि तो मैंने निदान कर दिया, लेकिन क्या वृक्ष गुण बढ़ने से ये वृद्धि हुई है या लघु गुण बढ़ने से हुई है या शीत गुण बढ़ने से हुई है, ये अगर हम जानते हैं तो उतनी चिकित्सा हमारी पिन पॉइंट होती है और अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। तो ऐसे रोग और कारणों की संख्या बहुत ज्यादा होने से कोई चीजें अनुक्त हो सकती है।
कभी कभी कोई चीज देखते हुए भी वैद्य अनदेखा कर देता है, ऐसे वक्त भी वो अनुक्त हो जाते हैं, या फिर रोगी उस चीज को बताना रोगी के लिए मुश्किल हो जाता है, या फिर रोगी बता नहीं सकता, अज्ञापक हम जिसको कहते हैं, तो ऐसी अवस्था में भी चीजें अनुक्त हो सकती है। लेकिन हम सभी तो जानते हैं कि कोई भी व्याधि हो, व्याधि का मूल हेतु जो है ये तो हमारे शरीर में जो दोष है, वात पित्त कफ, ये तीन ही दोष तो सारी व्याधियों को उत्पन्न करते हैं। इसीलिए कोई नया व्याधि भी हो वो तो वात पित्त कफ से अलग नहीं होगा, कोई धातु से जुड़ा हुआ होगा, किसी मल से जुड़ा हुआ होगा, कोई विशेष स्थान में हुआ होगा। तो इसलिए कोई नया व्याधि है तो उसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। एक सिंपल सा एग्जाम्पल यहाँ पे ग्रंथ में दिया गया है कि दोष धातु और मल का जब संसर्ग होता है तो उसको हम व्याधि कहते हैं। जैसे वाता दोष और रस धातु, इनका संसर्ग हम ज्वर कहलाते हैं। वात दोष, रस धातु और पुरुष मल जब इकट्ठा होते हैं तो अतिसार नामक व्याधि होता है। वातादि दोष, रसादि धातु, मूत्र और मल जब एक संयोग होता है तो प्रमेह नामक व्याधि होते हैं। तो ऐसे अलग अलग जो है कि दोषों का और धातुओं का संसर्गों के अलग अलग व्याधि होते हैं। कौन से स्थान में व्याधि होता है, आयतन हम जिसे कहते हैं, उसकी वजह से भी मतलब उनके अलग अलग संख्या हो जाती है। हम जानते हैं, पढ़ते हैं फाइनल ईयर में कि अक्षिगत रोग इतने हैं, मुखगत रोग इतने हैं। तो इस तरीके से जो है हम ये सारी चीजें पढ़ते हैं। लेकिन सूत्र तो यही है ना कि कोई भी व्याधि दोष धातु मल के सिवा अलग तो है नहीं। ये तीनों में से कौन सा दोष, कौन सा धातु, कौन सा मल या फिर स्रोतस उससे जुड़ा हुआ है, ये अगर हम जान ले तो चिकित्सा में हमें आसानी होती है। नाम में क्या रखा है, ये विलियम, इस अर्थ का विलियम शेक्सपियर जी का ये जो कोट है हम सभी जानते हैं, पढ़ते हैं। तो हमारे चरकाचार्य भी तो कहते हैं कि विकार नाम अकुशलो न जीव्यात कदाचन, न ही सर्व विकाराणाम नाम तो अस्ति ध्रुवा स्थिति। कोई व्याधि है और उसे मैं अगर नाम नहीं दे पा रहा हूँ तो इसमें कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। लेकिन अगर उस व्याधि के कौन से दोष कुपित हुए हैं, कौन से स्थान में है और फिर उसके साथ कौन से स्रोतस है, ये अगर मैं जान लेता हूँ तो फिर मैं चिकित्सा कर पाता हूँ। यही हमारे आचार्य कहना चाहते हैं, स एव कुपित दोषाः समुत्थान विशेषतः स्थानांतर्गतैश्चैव जनन्ति आमयान बहु तस्मात् विकार प्रकृतिर अधिष्ठानांतराणि च समुत्थान विशेषाश्च बुद्ध्वा कर्मं समाचरेत्। तो ये सारी जानकारी अगर हम ले पाते हैं तो हम उसको अच्छे से ट्रीट कर पाएंगे।
यही लगभग चीज सुश्रुताचार्य ने भी कही है कि दोष जब घूमते रहते हैं शरीर में, अलग अलग जगहों पे जाते हैं, अलग अलग धातुओं के साथ जो है कि वो अलग अलग व्याधि निर्माण करते हैं। तो इसीलिए मॉडर्न लाइफस्टाइल डिसीजेस हो जो अभी हम जानते हैं, अभी जाने नहीं है, या फिर आगे आने वाले कोई भी डिसीज हो, आगे चल के हम उनको अच्छे से ट्रीट कर पाएंगे। ये सभी कथा हमने देखी है, बचपन में पढ़ी है कि एक हाथी जो है, बड़ा सा हाथी, उसको कुछ अंध व्यक्ति हाथ लगा के स्पर्श से अनुमान लगाने की कोशिश करे कि ये हाथी दिखने में कैसा होगा। अभी होता है ऐसे कि जिस व्यक्ति के हाथ में जो चीज आती है, जो उस हाथी का जो अवयव आता है उसको स्पर्श करके वह वैसे कल्पना करते हैं। सूंड को हाथ लगाने वाला व्यक्ति कहता है कि ये तो सांप की तरह है, पूंछ को हाथ लगाने वाला व्यक्ति कहता है ये तो कोई चूहे जैसा छोटू सी चीज है, कोई कहता है नहीं नहीं ये तो विशाल काय है, कोई पेड़ की तरह है। तो ये कहीं ना कहीं आधुनिक शास्त्र में भी ये हो रहा है कि सिर्फ आजकल हम देख रहे हैं कि डायग्नोस्टिक टूल्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं कि आप ये टेस्ट करवा लीजिए, टेस्ट के रिपोर्ट्स आने के बाद हम देखेंगे। कई बार ऐसे होता है कि टेस्ट के रिपोर्ट्स नॉर्मल है, लेकिन फिर भी वो चिकित्सक कहता है आपके रिपोर्ट्स नॉर्मल है, आप कंप्लीटली नॉर्मल हो, आप जाइए, आपको कोई दवाई की जरूरत नहीं है। लेकिन कोई भी रुग्ण उसे तकलीफ है इसीलिए तो चिकित्सक के पास आता है। एटलीस्ट हमारे इंडिया में तो ऐसा है कि बिना तकलीफ हुए कोई वैद्य के पास या कोई डॉक्टर के पास जाता नहीं है। तो ऐसी अवस्था में हमारे डायग्नोसिस में कोई कमी रह गई है या फिर हमारे इन्वेस्टिगेशन में कोई प्राप्त नहीं हुआ, कोई एबनॉर्मलिटी प्राप्त नहीं हुई, तो ऐसे वक्त उसको नकारना ये बहुत गलत बात है। आयुर्वेद में ऐसे नहीं होता। क्यों नहीं होता? तो हम अलग अलग पद्धतियों से चिकित्सा करते हैं। दोष प्राधान्य कुछ जो हमारे आचार्य है, कुछ हमारे प्रसिद्ध वैद्य हैं, सिर्फ दोषों के बारे में प्रधानता से विचार करते हैं। आप सभी ने अमृत बिंदु करके किताब पढ़ी होगी कि जिसमें विशेष करके जो है कि मलों के बारे में विचार दिए गए, पुरुष मल के बारे में हम कैसे विचार कर सकते हैं, व्याधि निदान के लिए उसका कैसे उपयोग हो सकता है। बिंदु माधव कट्टी जी आदरणीय हमारे, उन्होंने वो किताब लिखी है, जिन्होंने नहीं पढ़ी हो जरूर उस किताब को पढ़े। स्रोतसों के बारे में हम विचार करते हैं कि कौन से स्रोतस में ये व्याधि का वहां पे आश्रय है, कौन से स्रोतस की हमें चिकित्सा करनी है, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती है।
अवयवों का कोई लोग विचार करते हैं, पंचमहाभूत विचार, जैसे अभी यहाँ पे आदरणीय हरिहर जोशी सर है, प्रदीप सर है, हमारे सांगली परिसर है या महाराष्ट्र के बाहर भी जो है आदरणीय दाता शास्त्री सर है, उनको फॉलो करते हुए पांचभौतिक चिकित्सा करने वाले बहुत सारे चिकित्सक हैं। तो जो पांचभौतिक चिकित्सा करते हैं वो गलत है, जो दोषों को देखते हैं वो सही है, ऐसे नहीं है। हमारे आयुर्वेद में हम अलग अलग तरीकों से व्याधि को और रुग्ण को जान सकते हैं और हम चिकित्सा कर सकते हैं। So by the end of the today's lecture, primarily कुछ चीजें जैसे PCOS के बारे में, हाइपोथायरॉयडिज्म के बारे में और हाइपरटेंशन के बारे में एक उदाहरण मात्र मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, और जिनके बारे में हम केस डिस्कस करेंगे और जिनके बारे में कि ये निदान हम कैसे कर सकते हैं आयुर्वेद दृष्टि से, ये हम सीखने की कोशिश करेंगे। So these are the our learning objectives. PCOS सभी हम जानते हैं आज की ज्वलंत समस्या है। सो ये हमारी पहली रुग्णा जो थी, इनकी मेन कंप्लेंट थी कि पीरियड्स इरेगुलर थे और पिछले 6 सालों से ये ऐसे हो रहा था, एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे थे और रसक्षय के काफी लक्षण उनमें दिख रहे थे। सोनोग्राफी करवाने के पश्चात टिपिकल साइंस ऑफ PCOS प्राप्त हुए। हेतुओं का विचार किया जाए तो उषपान, सुबह सुबह खाली पेट जो है ज्यादा मात्रा में पानी पीना एक प्रधान हेतु था। अभिसंधि आहार, रुग्ण धर्म से क्रिश्चियन धर्म की है, तो उनके आहार में दही, मत्स्य या फिर जो बाकी एक कुछ और ऐसे अभिसंधि चीजें बहुत ज्यादा मात्रा में थी। और मधुर रसात्मक आहार था, मांस सेवन बहुत ज्यादा था, हफ्ते में लगभग 5 से 6 दिन जो है कि मांस सेवन हो रहा था। तो इन चीजों को, हेतुओं को कहीं ना कहीं जो है कि हमने धीरे धीरे कम किया। चिकित्सा में कुछ ज्यादा नहीं, जो हम सभी इस्तेमाल करते हैं, रसपाचक योग, चंद्र प्रभावटी, गोक्षुरादि गुग्गुल, गोमूत्र हरित की आरोग्य, आखिरी वाली जो दवाइयाँ है वो पेटेंट मेडिसिन है, पुनर्वसु करके एक आयुर्वेदिक औषधि कंपनी है जिनका एक लैक्सेटिव प्रोडक्ट है जिसका नाम ही लैक्स है, और एक जो है कि टेंसोनिल करके वो एक्चुअली उनका प्रोडक्ट है कि जो शामक इस तरीके से। तो ये कल्प हमने चिकित्सा के अनुसार अलग अलग कालावधि में ये दिए थे, सारे कल्प एक साथ नहीं दिए थे। एक वक्त ज्यादा से ज्यादा इनमें से 3 या 4 ज्यादा से ज्यादा औषधियों का प्रयोग हुआ था। और कालांतर में आप देख सकते हैं कि कुछ महीने बाद सोनोग्राफी के रिपोर्ट्स जो थे उसमें दोनों ओवरीज नॉर्मल हुए थे, और उस पश्चात भी जो है कि काफी समय तक उन्हें फिर से कुछ ऐसी तकलीफ नहीं हुई।
दूसरी ये रुग्णा है, ये एक कॉलेज जाने वाली तरुणी और पिछले 2 सालों से पीरियड्स में इरेगुलरिटी हो रही थी। एज ऐसा है कि जिसकी वजह से पिंपल्स और फेशियल स्किन में टोन चेंजेस ऐसे हुए थे, हेयर फॉल की कंप्लेंट थी, वाइट डिस्चार्ज की भी कंप्लेंट थी एंड सोनोग्राफी में बहुत ज़्यादा मात्रा में जैसे राइट ओवरी साइज 15.4 cc और लेफ्ट ओवरी 14.8 cc ऐसे प्राप्त हुआ। हेतुओं का अगर हम विचार करेंगे तो उषपान, अभिसंधि आहार, अम्ल लवण रस का अति सेवन, हम सभी जानते हैं कि हमारे रसों के बारे में अतियोग वर्णित है, तो अम्ल और लवण का अतियोग हम देखते हैं तो त्वचा और केश के विकार प्राधान्यता से हमें वहां पे प्राप्त होते हैं। अत्यम्बुपान ये भी एक उसमें हेतु था। कॉलेज जाने वाली ये तरुणी होने की वजह से बहुत बार बाहर का खाना, विशेष करके जो है कि सभी उस एज ग्रुप में फेमस है चाइनीज या फिर तो जो चाट आइटम्स है स्पेशली पानी पूरी वगैरह ऐसी चीजें अत्यधिक मात्रा में सेवन हो रहा था, तो ये सारी चीजों का हेतु सेवन कम करवाया गया। और चिकित्सा में यहाँ पे रसपाचक, रक्तपाचक, क्योंकि त्वक की विकृति भी दिख रही थी तो रक्तपाचक, आरोग्यवर्धिनी, कुबेराक्षवटी हम सभी जानते हैं, चंद्रप्रभावटी, लघुमालिनी वसंत, अस्थिमज्जा पाचक योग, कैशोर गुगुल आदि कल्पों का विशेष करके यहाँ पे उपयोग हुआ। और फिर कालांतर से जो है कि अगली सोनोग्राफी में ओवरी की साइज नॉर्मल हो गए 9.9 cc और 7.5 cc। ये इस तरीके से जो है कि दोनों ओवरीज नॉर्मल हुए और पीरियड्स भी रेगुलर हुए। तीसरी जो रुग्णा थी वो उनमें भी कुछ गत कुछ समय से इरेगुलर मेंसेस हो रहे थे, पेन इन एब्डोमेन विशेषता हो रहा था, आध्मान के लक्षण थे और जब भी पीरियड्स होते थे तो अत्यधिक रक्तस्राव ये एक लक्षण था। तो सोनोग्राफी पश्चात लेफ्ट ओवेरियन सिस्ट 13 cc और 20 बाय 14 मिलीमीटर का fibroid anterior wall of uterus में ये हमें सोनोग्राफी में फाइंडिंग प्राप्त हुआ। चिकित्सा में रसपाचक योग, कुबेराक्षवटी, आरोग्यवर्धिनी वटी, रजप्रवर्धिनी वटी, सूचक रस आदि कल्पों का प्राधान्यता उपयोग हुआ। और आगे के समय में जब सोनोग्राफी की गई तो ओवेरियन सिस्ट जो पहले थी वो वहां पे अनुपस्थित थी, साइज भी कम हो गई थी और फाइब्रॉइड जो था वो भी काफी चला गया था। मैं ये दावा नहीं करूंगा कि सारे फाइब्रॉइड के केसेस में हम अभ्यंतर औषधि चिकित्सा दे के सारे फाइब्रॉइड जो है चले जाते हैं। डेफिनेटली PCOS जो है उसमें हमें काफी उपशय प्राप्त होता है, ओवेरियन साइज कमी होती है और बाकी जो लक्षण है वो भी काफी कम होते हैं। लेकिन सारे फाइब्रॉइड्स औषधि साध्य नहीं है, कई बार शस्त्रकर्म भी हमें करना पड़ सकता है।
आप सभी जानते हैं। So basically what is a PCOS? हम जानते हैं कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज उसको हम कॉमनली कहते हैं। Mostly it consist of irregular periods, excess of androgens, typical polycystic ovaries. एक मोतियों की माला की तरह सोनोग्राफी हम देखेंगे तो दोनों ओवरीज के सराउंडिंगली पर्ल नेकलेस की तरह वहां पे हमें सोनोग्राफी में फाइंडिंग मिलता है। The causes of the PCOS are exactly not known, but maybe excess of insulin, low grade inflammation, hereditary or excess androgens, these are the some causes. तो आधुनिक शास्त्र में तो उसके बारे में उतनी जानकारी नहीं है। कॉम्प्लिकेशंस बहुत सारे हैं। आजकल PCOS बहुत कॉमन हो गई है। मैं कॉलेज में पढ़ाता हूँ तो स्टूडेंट्स में, यंग स्टूडेंट्स में ये कॉमन प्रॉब्लम हमें दिखाई देती है। अगर ये कंटिन्यू रहा तो इनफर्टिलिटी में भी इसके जो है कि देख सकते हैं, या फिर मिसकैरेज होना, प्रीमैच्योर बर्थ होना, मेटाबॉलिक सिंड्रोम, इसके साथ टाइप 2 डायबिटीज या बहुत बार हाइपोथायरॉयडिज्म, ये सारी चीजें एक साथ इसमें जुड़ी हुई थी। मेरे से ज्यादा बहुत रुग्ण आपने, आप सभी महानुभावों ने देखे हैं इस चीज के, तो आप सभी ये जानते हैं। तो आयुर्वेद में हम इसका कैसे विचार करेंगे? हमने एक सूत्र अभी देखा था रिगार्डिंग जो हमने चर्चा की थी सिकार्डियन रिदम, नोबेल प्राइज ते अंत मध्य अधिका क्रमात्। तो हमारे वय के शुरू में कफ होता है, फिर बीच में पित्त होता है, अंत में वात होता है। ये सिर्फ क्या हमारे वय के लिए लागू है, क्या दिन के लिए लागू है, क्या रात के लिए लागू है? जो हमारा मेंस्ट्रुअल साइकिल है क्या हम इसको लागू कर सकते हैं क्या? देखिए, अगर मेंस्ट्रुअल साइकिल को हम इमेजिन करते हैं तो शुरू में जो कार्य होता है कि जो फॉलिकल मैचुरेशन का काम होता है वो कहीं ना कहीं कफ से जुड़ा हुआ है। फिर मैच्योर फॉलिकल होने के बाद at middle of the cycle में उसको रप्चर होना पड़ता है, और वो रप्चर होने के बाद वो जो है कि उसकी गति होती है टुवर्ड्स the uterus. तो ये कहीं ना कहीं भेदन का कार्य जो है हमारा पित्त दोष करता है, और या तो फर्टिलाइजेशन होगा या नहीं होगा तो कॉर्पस ल्यूटियम फॉर्मेशन होगा। ये सारी चीजें, और एंड में जो है कि मेंसेस आना, ये वात के हमारे कार्यों के अंतर्गत आती है। तो कहीं ना कहीं मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी हम देखेंगे तो कह सकते हैं ते अंत मध्याधिका क्रमात्, कि शुरू में कफ का है, फिर बीच में पित्त है और आखिर में वात है। तो इस तरीके से अगर हम देखेंगे तो PCOS को हम कह सकते हैं कि कफ का आधिक्य है और पित्त का क्षीण है। क्या होता है, क्योंकि हम सभी जानते हैं PCOS exactly होता क्या है, तो मल्टीपल फॉलिकल्स मैच्योर होना शुरुआत करते हैं और कोई भी एक फॉलिकल मैच्योरिटी अटेंड नहीं कर पाता है, सारे अरेस्ट हो जाते हैं एक लेवल पे, और कोई भी फॉलिकल मैच्योर नहीं हुआ तो वो रप्चर नहीं होगा और फिर अनओवुलेटरी साइकिल्स होते हैं। तो इस चीज को हम जोड़ सकते हैं कहीं ना कहीं कफ के आधिक्य से और पित्त की क्षीणता से। और जो हम चिकित्सा करते हैं वो तो इसी की चिकित्सा होती है ना, जो हमने देखी कल्प सारे हम जानते हैं कि ये बहुतांश कल्प कफ का शमन करने वाले, सारे उष्ण तीक्ष्ण जो है कि इस गुण के हैं, पित्त का वर्धन करने वाले हैं। एकम कुबेराक्षम हंतिम पित्त शूलम त्रयम, कुबेराक्षवटी का हम जो है PCOS में बहुत अच्छे से इस्तेमाल जानते हैं। उदरशूल में प्रधानता उसका जो है कि उपयोग होता है, लेकिन PCOS में भी और PCOS जन्य अवस्थाओं में जो उदरशूल है और जो पित्त को बढ़ा के जो भेदन काम करना है, ये कुबेराक्षवटी अच्छे से करती है। रजा प्रवर्तिनी वटी समय पे हम देते हैं कि पीरियड्स ड्यू है लेकिन पीरियड्स आए नहीं है, तो रजा प्रवर्तिनी वटी हम दे सकते हैं। रस धातु और रक्त धातु का हमें प्रधानता विचार इसमें करना होता है। आयुर्वेद के दृष्टि से आर्तव यह रस का मतलब रस धातु से जुड़ा हुआ है। स्तन्य रज कंडरा सिरा वसात्वक स्नायुश्चेति सप्त उपधातवाः। आर्तव यह रस का उपधातु होने से रस धातु जब तक ठीक नहीं हो पाता तब तक आर्तव भी ठीक नहीं होगा। तो हमें शुरुआत हमेशा रस धातु से करनी होती है। आर्तव स्रोतस रसव स्रोतस का विचार करना है। आर्तव स्रोतस के दो मूल स्थान बताए गए हैं, गर्भाशय और आर्तवाही धमन्याः। रसव स्रोतस हम जानते हैं कि हृदय और जो धमन्या है तो रसवाहिनी धमन्या, ये उनके मूल स्थान है। तो इसीलिए जो है कि ये सारी चीजें हमें जाननी होती है। PCOS के बारे में कल्प जो हमने यूज देखे उपयोग में लाए थे, रसपाचक, कुबेराक्षवटी, कांचनार गुग्गुल, आरोग्यवर्धिनी, चंद्रप्रभा, ये सभी का कैसे काम होता है इसमें कुछ ज्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं। गुणे शास्त्री या फिर यशस्वी औषधि, ND Deshpande sir की किताब या फिर बहुत सारे ऐसे पुस्तक है जिनमें पढ़ के हम ये जो कल्प है वह कैसे काम करते हैं ये सीख सकते हैं। यहाँ पे कांचनार गुग्गुल एक प्रतिनिधित्व स्वरूप है। कांचनार गुग्गुल, त्रिफला गुग्गुल, कैशोर गुग्गुल, गोक्षरादि गुग्गुल, ये सारे गुग्गुल यहाँ पे जो है कि काम करते हैं। जो अभी हमने देखा उसी को थोड़ा सा डिटेल में देखने की हम कोशिश करेंगे। हमने तो फर्स्ट ईयर में पढ़ा है कि वायु के 5 प्रकार होते हैं, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान। लेकिन क्या इन दोषों को हम सेल्यूलर लेवल तक देख सकते हैं क्या? जैसे प्राणवायु के कर्म हम देखेंगे, प्रस्पंदन कर्म, विवेक कर्म है, तो ये कहीं ना कहीं प्रस्पंदन कर्म जो पिट्यूटरी से GnRH hormone release होता है वहां से जुड़ा हुआ है क्या?
FSH का जो जैसे फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन हम सभी जानते हैं कि पिट्यूटरी की तरफ से आता है और फिर उसी की वजह से जो है मैचुरेशन ऑफ the follicle शुरू होता है, तो वो कहीं ना कहीं प्राण वायु का कार्य है क्या, क्या है, हम चीजों को जोड़ सकते हैं क्या? जो पॉजिटिव और निगेटिव फीडबैक होता है, एंडोक्राइन सिस्टम पूरी उस पर चलती है। हमारा मेन कंट्रोल ऑर्गन वैसे देखा जाए तो हाइपोथैलेमस है। Hypothalamus controls the pituitary gland and pituitary gland controls the rest of the endocrine glands. तो ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ा हुआ जो फीडबैक है, ये उदान का प्रीणन या प्रयत्न कर्म है। समान वायु हम जानते हैं गृहन्नाति पचति विवेचयति मुंचति च, अन्न के बारे में तो है, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो फॉलिकल्स का मैचुरेशन स्टार्ट करना, उसको डेवलप करना और फिर कौन सा फॉलिकल सिलेक्ट करना रप्चर के लिए और उसको रिलीज करना, ये सारा समान वायु का कार्य हो सकता है। Nutrition of the follicle van की तरफ से आ सकता है और फिर एक्चुअल में उसका निष्क्रमण जो है वो अपान के कार्य क्षेत्र में आता है। तो इस तरीके से हम सोच सकते हैं। क्यों? तो व्यवहारतः में दुष्टि हेतु जब हम देखते हैं कि रुग्णों में जो हेतु मिलते हैं तो कहीं ना कहीं इसको हम जोड़ सकते हैं। जैसे किसी रुग्ण में आपको अति व्यायाम, अतिलंघन, अति आहार, अभिघात, वेगधारण, वेग उदीरण या रुक्षता अगर हेतु प्राप्त होते तो कहीं ना कहीं यह प्राण की दृष्टि करेंगे और फिर उसकी वजह से PCOS मिलेगा। उदान की दृष्टि में क्षवतु उद्गार, निद्रावेग का धारण या फिर ज्यादा मात्रा में हंसना, रोना, ये चीजें हेतु में प्राप्त होती है। व्यान में अतिगमन, क्रीड़ा, विषम चेष्टा, रुक्षत्व, विरुद्ध आहार, हर्ष या विषाद, ऐसे जो है क्योंकि हृदय को वो वहां पे प्रेरित करते हैं, तो ये चीजें जुड़ी हुई सकती है। तो इस तरीके से हम हमारे हेतुओं को कैटेगराइज करके प्राण की दृष्टि, उदान की दृष्टि अगर ये समझ पाएंगे तो हम वैसी चिकित्सा कर सकते हैं। तो इसलिए जो है कि PCOD अगर किसी भी रुग्ण हमारे पास आता है तो सबसे जरूरी है कि आप पहले सोनोग्राफी करवाइए, फिर उसके बाद में जो ओवरीज की साइज देखिए, पीरियड्स की हिस्ट्री लीजिए कितने रेगुलर है, और फिर इसमें जो है कि आप चिकित्सा जो दे सकते हैं। यहाँ पे एक चीज मैं क्लियर करना चाहूंगा कि इन तीनों रुग्णों में कहीं पे भी पंचकर्म का उपयोग नहीं हुआ है। ये मेरा वैगुण्य है। उन रुग्णों में मैंने पंचकर्म बस्ती वगैरह में करवा नहीं पाया, रुग्ण कहीं ना कहीं उसके लिए तैयार नहीं थे या कुछ और परिस्थितिवश वहां पे पंचकर्म नहीं हो पाए। इनके बाद वाले जो बहुत सारी रुग्णाएं हैं उनमें जो है कि पंचकर्म विशेष करके योग बस्ती या फिर जरूरत होने पर वमन या विरेचन का हम उपयोग कर सकते हैं। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि मैंने बताया नहीं तो हम पंचकर्म नहीं कर सकते, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है।
इसके बाद दूसरे व्याधि के बारे में हम चर्चा करेंगे, हाइपोथायरॉयडिज्म। हाइपोथायरॉयडिज्म आप सभी जानते हैं, इसके भी दो रुग्ण अनुभव आपके सामने पेश करना चाहूंगा। पहली स्त्री रुग्णा थी, शिक्षिका थी पेशे से, और उनकी प्रधान लक्षण ये थे कि गले में कहीं ना कहीं कुछ अंदर से चुभ रहा है, बार बार खांसी हो रही है, गला सरम्ब है और पूरे बदन पे शोथ हो रहा है, वजन बढ़ रहा है, गर्दन में वेदना है। तो कहीं ना कहीं ये मिक्स लक्षण थे, लेकिन एक शंका मन में प्राप्त हुई, इसलिए जो है कि T3 T4 TSH करवाया और TSH काफी बढ़ा हुआ, 11.67 इतना प्राप्त हुआ। हेतु देखा जाए तो टीचर होने की वजह से सुबह स्कूल जल्दी जाना पड़ता था, प्राथमिक शाला में शिक्षिका होने से दिन भर बहुत सारा ज्यादा क्लास में जाना, बच्चों से बात करना, ये एक हेतु था। दिवास्वाप, सुबह जल्दी उठना पड़ता था तो दोपहर में फिर स्कूल से आने के बाद सोने की आदत थी। अभिसंधि आहार था, अम्ल लवण आहार था, निशापान था, ये सारे हेतु थे। और चिकित्सा में यहाँ पे आरोग्यवर्धिनी, रक्तपाचक योग, कैशोर गुगुल, चंद्रप्रभावटी, लैक्स और वेनका, इन वेनका भी एक पेटेंट प्रोडक्ट है, हमारे आयुर्वेद व्यासपीठ के ही कार्यकर्ता है पराग पटवर्धन जी, उनका ये पेटेंट स्पेशल फॉर्मूला है। वेरिकोज वेन के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन रक्तगामी सारे द्रव्य है, तो इनका भी वापर हमने किया था। और जो बाद में हमने वहां पे जब फिर से T3 T4 TSH करवाया तो TSH with in normal limit में था और इससे काफी समय बाद भी उनका TSH normal था। दूसरे जो रुग्ण है ये पुरुष रुग्ण है। वैसे देखा जाए तो हाइपोथायरॉयडिज्म में मेल पेशेंट्स आपको कम मिलेंगे, फीमेल पेशेंट ज्यादा मिलेंगे। रिटायर्ड, रेलवे से रिटायर्ड ये पर्सन 3 साल से हाइपोथायरॉयडिज्म की चिकित्सा ले रहे थे एलोपैथी में। कॉन्स्टिपेशन एक प्रधान लक्षण था, पैरों में सूजन थी, उषपान ये प्रधान हेतु था। दक्षिण भारत से वो बिलोंग करते थे तो उनके आहार में दधी का सेवन अति मात्रा में था। मैं जानता हूँ हमारी अभी मीटिंग बेंगलोर में हो रही है, दक्षिण भारत का ही भाग है, लेकिन शायद वहां पे वो चीजें उतनी ज्यादा व्याधि उत्पन्न नहीं करती जितनी शायद महाराष्ट्र में या मुंबई जैसी जगह में ये कर सकती है। इनके अभी TSH काफी, मतलब पहले वाले केस में हाइपोथायरॉयडिज्म के लिए जो कोई भी मेडिसिन नहीं चल रही थी वो फर्स्ट डायग्नोसिस हमने किया था। इस केस में प्री डायग्नोस हाइपोथायरॉयडिज्म था, दवाई लेने के बाद भी TSH 7.83 था। और हमारे चिकित्सा जैसे आरोग्यवर्धिनी, गोक्षरादि गुगुल, रक्तपाचक योग, गोमूत्र हरित की त्रिफला गुगुल, लाक्षणिक अवस्था अनुसार इनका वापर होने के बाद जो है कि TSH 2.98 तक काफी कम हो गया।
हम सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में ये जो थायराइड ग्लैंड है, जब उसका फंक्शन कम हो जाता है तो उसको हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं। प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी उसका क्लासिफिकेशन हो सकता है। ग्लैंड में प्रॉब्लम है तो प्राइमरी, कहीं ना कहीं पिट्यूटरी लेवल पे प्रॉब्लम है तो सेकेंडरी, या हाइपोथैलेमिक या ब्रेन के लेवल के प्रॉब्लम है तो टर्शरी हाइपोथायरॉयडिज्म उसको कहते हैं। सिम्टम्स और जो साइन हम देखते हैं रुग्ण में हमें क्या क्या मिलता है, तो फटीग मिलता है, फीलिंग कोल्ड मिलता है, पुअर मेमोरी, कंसंट्रेशन, कॉन्स्टिपेशन या फिर abnormal sensation, poor hearing, myxoedema, hair loss, बहुत सारी चीजें और इनमें कुछ नई बात तो नहीं है। T3 T4 TSH का इंटरप्रिटेशन भी हम सभी जानते हैं। मोस्टली हमें जो है कि TSH raised और T3 T4 normal है तो सब क्लिनिकल हाइपोथायरॉयडिज्म ये हमें प्राप्त होता है। कैसे हम इसको विचार कर सकते हैं? जैसे फटीग है तो ये कफ की वृद्धि है, रक्त दुष्टि में यह लक्षण प्राप्त हो सकता है। शीत प्रचिति, वात और कफ दोनों शीत गुण के हैं तो उनकी वृद्धि में यह लक्षण प्राप्त होगा। पुअर मेमोरी और कंसंट्रेशन हम कह सकते हैं कि वात वृद्धि की वजह से हो सकता है। विबंध, मलावष्टंभ, कॉन्स्टिपेशन वात वृद्धि की वजह से हो सकता है। भार वृद्धि ये कफ के वृद्धि से होगा, या फिर रुक्ष त्वचा रक्त की दृष्टि से वात वृद्धि से लक्षण प्राप्त होंगे। तो इस तरीके से तालिका बना के एक टेबुलर फॉर्मेट में अगर हम देखेंगे तो हाइपोथायरॉयडिज्म को एंड में हम कह सकते हैं कि कफ वात प्रधान दृष्टि, कफ और वात की वृद्धि ऐसा हम कह सकते हैं, और साथ में रक्त धातु की दृष्टि, यानी थायराइडिज्म के पेशेंट में हाइपो या हाइपरथायरॉयडिज्म में हमें रक्त धातु की दृष्टि प्रधानता मिलेगी। कफ वात जब वृद्धि होती है तो हाइपोथायरॉयडिज्म की तरफ जाता है, पित्त और रक्त धातु की वृद्धि मिलती है तो हाइपरथायरॉयडिज्म की तरफ जाता है। दोनों के लक्षण अलग अलग है, आप सभी जानते हैं। और प्रधानता ऐसे रुग्णों में स्ट्रेस एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, और हम कहते हैं ना चिंताना मति चिंतना, तो रस धातु की दृष्टि और फिर रक्त धातु की दृष्टि, इस तरीके से शायद ये संप्राप्ति होती होगी। आप सभी महानुभाव इसमें मुझे मार्गदर्शन कर सकते हैं, और कहीं ना कहीं वृक्ष और शीत गुण प्रधान हेतु इनमें मिलते हैं। तो इसीलिए चिकित्सा करते वक्त जो हम कफवात का शमन करते हैं, रस धातु रक्त धातु पे काम करते हैं, शिरोधारा का हम बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं अगर स्ट्रेस लेवल काफी ज्यादा है तो, या फिर अन्य शामक कल्प दे सकते हैं। रसव रक्तवह की चिकित्सा हमें करनी है, रसपाचक रक्तपाचक योग, सूचेकर, आरोग्यवर्धिनी, कांचना गुगुल, ये एक नाम मात्र लाक्षणिक चिकित्सा कल्प मैंने यहाँ पे बताया है। इससे और ज्यादा भी कल्प यूज हो सकते हैं, आप सभी करते होंगे, बस चिकित्सा तत्व हमें ध्यान में रखना है। हाइपरटेंशन थोड़ा सा पेशेंट को डराने वाला है, एक व्याधि है, और कई बार हम भी कहते हैं कि नहीं कहीं कुछ कम ज्यादा हुआ तो आप जो ऑलरेडी ट्रीटमेंट ले रहे हैं उसको लीजिए, उसको बंद मत कीजिए। लेकिन बहुत बार इन हाइपरटेंसिव मेडिसिन की जरूरत नहीं होती, एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन की जरूरत नहीं होती, या हमारे चिकित्सा से कोई विशेष कल्पना नहीं देते हुए भी इसमें रिजल्ट्स आते हैं। तो क्यों कैसे आते हैं देखने की कोशिश करेंगे। Basically the blood pressure control is done by the either nervous system और the endocrine system. The nervous system वाला जो कंट्रोल है that is for a short term in a situation of fight और फ्लाइट जो है अचानक से जो है कि ये नर्वस सिस्टम द्वारा कंट्रोल द्वारा वहां पे ब्लड प्रेशर बढ़ता है, और लॉन्ग टर्म में एंडोक्राइन सिस्टम द्वारा जो है ये चलते रहता है। जो फैक्टर्स हाइपरटेंशन को मतलब कारणीभूत होते हैं, जैसे pumping action of the heart की, जिसकी वजह से एक प्रेशर है ये नॉर्मल होता है, हम सभी जानते हैं, उसकी एक रेंज हम सभी जानते हैं, उससे जब ज्यादा होता है तो उसको हाइपरटेंशन कहते हैं। तो कहीं ना कहीं ये प्राण उदान से जुड़ा हुआ है। व्यान तो हम सभी जानते हैं, डेफिनेटली उसमें व्यान है, लेकिन प्राण और उदान, क्योंकि अंदर प्रवेश करना और बाहर निकलना, ये दोनों चीजें प्राण और उदान से जुड़ी हुई है। जो पेरिफेरल रेजिस्टेंस हम जानते हैं, वैसोकंस्ट्रिक्शन और वैसोडायलेटेशन, ये उदान और व्यान से इसको हम जोड़ सकते हैं। बहुत बार कंडीशंस देखते हैं हम आथेरोस्क्लेरोसिस, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस की इलास्टिसिटी ऑफ आर्टरीज कहीं ना कहीं हैम्पर हो जाती है, वो जब लेस इलास्टिक हो जाते हैं तो इसमें जो है कि फिर प्रेशर बढ़ता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हम मृदु गुण की चर्चा कर सकते हैं कि जो हमारी सिराएं हैं उनका मृदु गुण कम हो जाता है और फिर वहां पे जो है कि प्रेशर बढ़ जाता है। अपान का भी हम इसमें समावेश कर सकते हैं, और ब्लड विस्कोसिटी चेंज होने से भी प्रेशर में चेंजेस होते हैं, तो ब्लड की सामता या गुरुत्व से हम इसको कोरिलेट कर सकते हैं। तो चार ये जो मेन पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन करेंगे कि किन किन चीजों से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। तो एक तो may be due to the nervous system, तो जिसको प्राण से कोरिलेट कर सकता है। कार्डियक फंक्शंस में कुछ प्रॉब्लम है, कार्डियक एनाटॉमिकल वहां पे कुछ प्रॉब्लम्स है तो भी वहां पे प्रॉब्लम हो सकती है, वैन से उसको जोड़ सकते हैं। हमारे वेसल्स जो है तो उनको सिरा रक्त से हम कोरिलेट कर सकते हैं, और जैसे यहाँ पे मेनली किडनी से जुड़ा हुआ है तो अपान का हम कहीं ना कहीं विचार कर सकते हैं। तो प्राणगर अगर हेतु है, प्राण से दुष्ट हुए जैसे हमने देखा नर्वस सिस्टम से रिलेटेड, तो यहाँ पर हम शिरोगत वात की चिकित्सा कर सकते हैं, नस्य कर सकते हैं, तर्पण कर सकते हैं, शिरोधारा कर सकते हैं, शिरोबस्ती कर सकते हैं। व्यान की अगर दुष्टि है तो यहाँ पे हम स्नेहयुक्त विरेचन दे सकते हैं, अभ्यंगा, द्राक्षारिष्ट या फिर चंक्रमण, गंधर्वहस्त्यादि कषायम, कुछ उदाहरण मात्र यहाँ पे लिखे गए हैं। सिरागत वात है तो स्नेहन हम कर सकते हैं, अभ्यंतर स्नेहन यहाँ पे जरूरी है, बाह्य स्नेहन से ज्यादा अभ्यंतर स्नेहन। महातिक्त घृत और दाड़िमादि घृत, हम सभी जानते हैं कि जो सिराओं की उत्पत्ति है वो प्रधानता जो है कि स्नेह से बनी है।
सिरानाम तो मृदुपकः स्नायुनाम तथा खरपाकः, तो सिराएं जो है कि वो स्नेह से बनी हुई है, तो उनमें अगर स्नेह गुण कम हो जाता है, रुक्षत्व आ जाता है, तो वो योग्य नहीं है। आजकल जो लिपिड कम करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल कम करने के जो दवाइयाँ देते हैं, उनके साइड इफेक्ट या कॉम्प्लिकेशन बहुत ज्यादा होते हैं, ये हम देख रहे हैं। इसका कारण यह है कि हमारे सिराओं में जो स्निग्धता है वो कहीं ना कहीं कम हो रही है। मानस हेतु भी हमें बहुत बार दिखाई देते हैं, तो यहाँ पे सत्वावजय चिकित्सा करनी है, घृतपान करना है, योग विशेषता हम करवा सकते हैं, म्यूजिक थेरेपी करवा सकते हैं। आधुनिक दृष्टि से विचार करेंगे तो वैसोस्पैज्म जैसी कंडीशंस है, तो वहां पे हम जो है कि अनुलोमन चिकित्सा कर सकते हैं। एन्यूरिज्म जैसी कंडीशन से हम सभी जानते हैं कि वहां पे जो है कि डायलेटेशन हो जाता है, जो आर्टरी जैसे एओर्टा में है या जहाँ पे कंटिन्यू प्रेशर आता रहता है, वहां पे एक बलून की तरह बलूनिंग हो जाता है आर्टेरियल वॉल का, उसको एन्यूरिज्म कहता है। तो वहां पे स्नेहन बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस में वहां पे स्नेहन काम करेगा और अथेरोस्क्लेरोसिस में वहां पे आवृत तत्व होने से वहां पे हमें लेखन और अनुलोमन चिकित्सा करनी है। इस तरीके से जो है कि हम चीजों को देख सकते हैं। अभी यहाँ पे PCOS या हाइपोथायरॉयडिज्म का तरह मैंने रुग्णानुभव नहीं रखे क्योंकि काफी सारे हैं और उनमें ज्यादा करके एक ही है कि क्योंकि एक हमने TSH करवाया पहली और बार बाद में तो हम समझ जाते हैं कि अभी कंट्रोल में है, लेकिन ब्लड प्रेशर दिन में इतनी बार बदलते रहता है तो उसके बार बार हमें उसका रिकॉर्ड रखना पड़ता है, तो वो उसके लिए मैंने यहाँ पे रुग्णानुभव नहीं रखे, लेकिन बाकी सारी चीजें जो है कि यहाँ पे बता दी है चिकित्सा वाले। जो यहाँ पे बताना चाहूंगा मैं, एडवर्टाइजिंग का उद्देश्य नहीं है, लेकिन मेरे प्रैक्टिस में जो वो टेंसोनिल जो दवाई है उसके मुझे अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। और बहुत बार ऐसे भी हुआ है कि जो किसी और व्याधि के लिए हम चिकित्सा कर रहे हैं, पेशेंट is known hypertensive, और हमारी दवाई स्टार्ट करते ही अपने आप ब्लड प्रेशर कम होने लगता है, चाहे हमने शामक कोई दवाई दी है या नहीं दी है, लेकिन फिर भी जैसे ही शरीर में से दोष संचय कम होने लगता है वैसे उसका ब्लड प्रेशर में भी असर दिखना लगता है। तो आज के व्याख्यान में ये कुछ चीजें मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। एंड जैसे कोविड में हमने देखा या अभी भी आने वाले समय में शायद आयुर्वेद के लिए टफ टाइम हो सकता है। ऑलरेडी आयुर्वेद को बदनाम करने हेतु बहुत सारी चीजें चल रही है। बाकुची से हमारे लीवर टॉक्सिसिटी होती है, गुरुजी से हमारे लीवर टॉक्सिसिटी होती है, ऐसी बहुत सारी अफवाहें रिसर्च के द्वारा फैलाई जा रही है, रुग्णों को भ्रमित किया जा रहा है, जनता को भ्रमित किया जा रहा है। लेकिन हमें आयुर्वेद पे विश्वास रखना है, श्रद्धा रखनी है। And this faith gives you the power to hold in tough times and it produces the persistence.
सो अंतिमतः यहाँ पे व्याख्यान को समारोप करने से पहले मैं विशेषतः हमारी बेंगलोर की आयुर्वेद व्यासपीठ की सभी कार्यकारिणी सदस्य उनको आभार व्यक्त करना चाहूंगा। हमारे आयुर्वेद व्यासपीठ के सम्मानीय सदस्य हमारे अध्यक्ष रजनी ताई गोखले जी, मल्हारराव जोशी सर, मादनायक सर और बाकी सारे महानुभाव आज मेरी क्लिनिकल मीटिंग में यहाँ पे उपस्थित रहे। मेरे लिए बहुत अभिमान की यह बात है। और आयुर्वेद व्यासपीठ से मैं लगभग पिछले 25 साल से जुड़ा हूँ। विद्यार्थी दशा से लेकर अभी वैद्य तक का सारा सफर में मेरा सौभाग्य रहा कि मैं आयुर्वेद व्यासपीठ के साथ जुड़ा रहा। इस व्याख्यान में अगर कुछ कमी है तो वो मेरी है और कुछ आपको अच्छा लगा तो वह आयुर्वेद शास्त्र का है। इतना मैं कह के मेरा व्याख्यान यहाँ रोकना चाहूंगा। संपर्क हेतु मेरा नंबर, ईमेल आईडी आपके सामने है और कुछ अगर प्रश्न है या फिर कुछ आपके अनुभव शेयर करने हैं तो with the permission of the host हम चर्चा शुरू कर सकते हैं। Thank you all.
मैं सभी से अनुरोध करूंगी कि जिनको शंका है, प्रश्न है, वे अपने चैट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं या अनम्यूट करके वैद्य श्री मनोज जगताप जी से पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
सर, मैं डॉक्टर वंशिका पाटीदार इंदौर से बोल रही हूँ। सर, अभी कुछ दिनों पहले मेरे पास एक पेशेंट आई थी, तो सर उसको थ्रोट वाले एरिया में स्वेलिंग थी। सर उन्होंने थायराइड प्रोफाइल भी कराया था, लेकिन उनका थायराइड जो है वो नॉर्मल आ रहा है। और मॉर्निंग में उनकी हिस्ट्री थी, मॉर्निंग का जो लंच है वो यूजुअली स्किप कर देते थे और थोड़ा प्रकृति उनकी पित्तज थी और स्वभाव में सर गुस्सा भी था। और ये जो स्वेलिंग है सर, ये 5 सालों से उनको बनी हुई है, कभी उभर के आ जाती है और कभी सर दब भी जाती है। तो डॉक्टर्स ने एलोपैथ में उन्हें बोला है कि कोई सा एक टेस्ट करेंगे, मे बी शायद बायोप्सी शायद होगा, उसके बाद में अगर कुछ नहीं होता है तो सर्जिकली मतलब रिमूव कर देंगे। श्योर नहीं है वो अभी कि एक्चुअली डायग्नोसिस उनका बन नहीं पा रहा है। तो सर हम क्या ट्रीटमेंट दे सकते हैं?
इंटरेस्टिंग केस है मैडम। अभी रुग्ण तो आपने देखा है और जैसे वर्णन किया तो यही एक क्या कहते हैं ना लिमिटेशन होता है एलोपैथी का कि they always go for investigation. तो जैसे अभी TSH करवाएंगे, लोकलाइज स्वेलिंग है तो सोनोग्राफी या कुछ और टेस्ट करवाएंगे, एंड जब तक उन्हें कुछ रीजन नहीं मिलेगा तब तक वो ट्रीट नहीं कर पाएंगे। लेकिन हम आयुर्वेद की दृष्टि से डेफिनेटली विचार कर सकते हैं। जैसे अगर एकांग शोथ है, सर्वांग शोथ है, हम उसका विचार कर सकते हैं। कफ प्रधान है या फिर वात प्रधान है, पित्त का साहचर्य हो सकता है, आपने कहा पित्त प्रधान प्रकृति है तो उसके अनुबंधी लक्षण देखते हुए हम चिकित्सा कर सकते हैं। लाक्षणिक चिकित्सा दे सकते हैं, जैसे गोमूत्र हरित की है या फिर आरोग्यवर्धिनी है, चंद्रप्रभावटी है, गोक्षुरादि गुग्गुल वाले कल्प जो है, जो स्थानिक और एकांग शोथ दोनों पे काम करते हैं, लेकिन पिन पॉइंट डायग्नोसिस होना वो बहुत ज्यादा जरूरी है और वो सबसे बेस्ट आप ही कर पाएंगे। आप डिटेल में हिस्ट्री अगर आप फिर से लेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ आपको प्राप्त होगा। हेतु एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। जो भी मेरा सौभाग्य रहा कि मैं जब विद्यार्थी दशा में था तो बहुत बड़े बड़े वैद्य जैसे आदरणीय वेलनकर सर, महेश ठाकुर सर या फिर बाकी ऐसे सारे वैद्यों के पास मुझे सीखने का मौका मिला। तो एक प्रधानता है कि सुबह उठने के बाद रात को सोने तक क्या क्या करते हैं, डिटेल में क्या खाते हैं, कितने बजे खाते हैं, कैसे खाते हैं, क्या क्या करते हैं, ये अगर हिस्ट्री हम लेके फिर उसमें से फाइंड आउट करते हैं तो डेफिनेटली हमें रिजल्ट्स आते हैं। जब तक हम हेतु नहीं सेपरेट कर पाते तब तक चिकित्सा उतना फल नहीं देती है। तो आप जरूर फिर से एक हेतु के बारे में देखेंगे। एकांग शोथ है तो जलौका चरण या रक्तमोक्षण को भी हम सोच सकते हैं, या कुछ हमारे यहाँ लेप या और ऐसी चीजें बताइए। कुकुट नखी का भी लोकल एप्लीकेशन बहुत अच्छी से काम करता है। तो रुग्ण अवस्था अनुसार, व्याधि अवस्था अनुसार आप चिकित्सा कर सकते हैं। वहां पे वही चीज है कि थायराइड नॉर्मल है, लेकिन शायद आप फिर से भी कोशिश कीजिए, कुछ दिनों बाद कीजिए, थायराइड अप या डाउन भी हो सकता है। तो इस तरीके से आप चिकित्सा कीजिए, आप ही उसको अच्छे से जान सकते हैं।
Thank you so much sir.
वैद्य उज्ज्वला जी।
नमस्ते सर। सर, मुझे पूछना था कि जैसे जो हाई प्रोलैक्टिन लेवल है और उसके साथ इरेगुलर पीरियड्स आते हैं, तो उसमें मेरी पेशेंट थी, उसको रसपाचक कांचनार गुग्गुल जैसे लक्षणानुसार और उसके हेतु सेवन सब बंद करके मैंने चिकित्सा दी थी, तो उसके पीरियड्स तो रेगुलर हो गए अभी थोड़े, पर स्टिल प्रोलैक्टिन लेवल हाई है और फिर से 3 साइकिल आए, अभी एक साइकिल फिर से नहीं आया है, तो प्रोलैक्टिन हाई लेवल में और क्या चिकित्सा का विचार किया जाए?
भी एक तो मेन जो हमने चर्चा की थी कि कहीं ना कहीं कंट्रोल मैकेनिज्म से हमें शुरुआत करनी है, हाइपोथायरॉयडिज्म, पिट्यूटरी और फिर आगे चल के, तो ये पिट्यूटरी लेवल प्रॉब्लम है, प्रोलैक्टिन लेवल वहां से ज्यादा हो रहा है। और एक देखा गया है वृद्ध वैद्य परंपरा से कि ऐसी अवस्था में अगर रुग्ण सहयोग करता है या फिर अवस्था है तो आप वमन का जरूर विचार कीजिए। वमन से जो है प्रोलैक्टिन लेवल कम होने में यहाँ पे जरूर फायदा होगा। और बाकी चिकित्सा जो है आपने की वो सही है, लेकिन वमन का उपयोग होने से प्रोलैक्टिन लेवल कम हो सकते हैं। और मुख्यतः जो है कि रसपाचक ही चिकित्सा करनी है। और कहीं ना कहीं स्ट्रेस फैक्टर होगा तो उसके लिए भी आप शिरोधारा या फिर शिरोपिचु, शिरोबस्ती ऐसे कुछ आप देख सकते हैं। कौन सा तेल या क्या यूज करना है ये आप पे डिपेंड रहेगा अवस्था अनुरूप, लेकिन मेनली प्रधानतः वमन, शिरोधारा ये दो चीजें मैं एडवाइस करूंगा। और दवाइयाँ जो है उसमें रस पाचक चिकित्सा ही प्रधानता रहेगी।
आयुश्री आयुर्वेद से चैट बॉक्स में मैसेज है सर आपके लिए, प्रोटीन्स यूरिन में जा रहे हैं, उस पेशेंट्स में हाई बीपी का कैसे विचार करें? धन्यवाद।
वही दिक्कत ही है कि बहुत बार जो होता है कि रुग्ण जो मैंने कहा कि मॉडर्न डायग्नोसिस लेके आते हैं या फिर रिपोर्ट्स करवा के आते हैं, सर ये मेरे यूरिन में इतना प्रोटीन है, ये मेरे यूरिन में इतना इतना पस सेल्स है, हाई पस सेल्स है, तो इसको मुझे कम करवा के दीजिए, या फिर मेरा ब्लड प्रेशर इतना ज्यादा आ रहा है। आयुर्वेद सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट कभी भी नहीं है, आयुर्वेद व्याधि की चिकित्सा होती है, तो उसका मूल कारण जब तक हम नहीं दूर करेंगे तब तक वो व्याधि नष्ट नहीं होगा। तो थोड़ा सा इसमें कालावधि लग सकता है। दूसरी चीज ये भी होती है कि रुग्ण हमारे पास आते आते काफी घूम फिर के आता है, तो क्रॉनिसिटी बहुत ज्यादा होती है। एक्यूट कंडीशंस में बहुत कम बार हमारे पास रुग्ण आता है, तो इसलिए भी थोड़ा सा आयुर्वेदिक चिकित्सा में समय लगता है। जो एक लोगों में कहता है कि आयुर्वेद ठीक करता है लेकिन समय लगाता है, क्योंकि पेशेंट ही हमारे पास बहुत देरी से आता है। तो ऐसी अवस्था में हाइपरटेंशन है, हमें मुझे ध्यान रखना है बीइंग अ वैद्य कि हाइपरटेंशन के उसके दुष्परिणाम जो है कि कहीं चल के ब्रेन में हिमोरेज होना या कहीं ऑर्गन लेवल पे हिमोरेज होना, रेटिना पे उसका डैमेज होता है, किडनी पे डैमेज होता है, उसको मैं रोकने की कोशिश करूँ, वो मुझे देखना है। प्राधान्यता रक्तपित्त की चिकित्सा आप यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि जो दोषानुबंध है यहाँ पे रक्त और पित्त से जुड़े हुए हैं, या फिर जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं वो रक्त पित्त से जुड़े हुए हो सकते हैं, तो वो रक्त पित्त की चिकित्सा, शामक चिकित्सा आप कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि यूरिन में हाई प्रोटीन जा रहे हैं या फिर ऐसी कंडीशन है उसको कम करना है, तो सुवर्णराज मंगेश्वर एक बहुत अच्छी औषधि है, ऐसी अवस्था में हम दे सकते हैं। अवपीड़क घृतपान हम अच्छी तरीके से कर सकते हैं कि भोजन पूर्व और भोजन पश्चात अच्छी मात्रा में घृत पिलाना, यह भी सारे मूत्र विकारों के लिए जो है कि एक अच्छी चिकित्सा होती है। और बाकी जो हमारे चंद्रप्रभा या गोक्षरादि गुग्गुल कैसे जो कल्प हम नियमित इस्तेमाल करते हैं उससे होता है। और जब तक उसकी प्रधान संप्राप्ति भंग नहीं होती तब तक चिकित्सा में जो है कि थोड़ा समय लगता है। पेशेंस रखना है, वैद्य को पेशेंस रखने की जरूरत होती है, पेशेंट को कभी पेशेंट नहीं रखते, हमें ही रखने होते और पेशेंट को काउंसलिंग करके ट्रीटमेंट करनी होती है।
Vaidya Shakuntala Patil.
Thank you so much ma'am. नमस्ते sir ji. Actually it is excellent presentation sir.
Thank you.
मेरा क्वेश्चन ये है, मेरा एक जैसा आप अभी बोल रहे थे पिट्यूटरी लेवल हाई है, मेरा एक पेशेंट जो ब्रेन टीबी होके उसके लिए उसने ट्रीटमेंट लिया है, बाद में उसका पीरियड्स 1.5 ईयर से नहीं आया है सर। तो उसने आया तो आयुर्वेद में उन लोगों का बिलीफ है, उसका वो जो टीबी का ट्रीटमेंट है कंप्लीट हुआ है। अभी स्कैन एब्डोमेन पेल्विस का स्कैन किया तो उसमें एक ओवेरियन सिस्ट निकला 6 सेंटीमीटर का, और पिट्यूटरी लेवल बहुत हाई है 31।
तो मैंने एक अभी 15 दिन के लिए उसको ओवेरियन सिस्ट के लिए, क्योंकि अभी जैसा आपने बोला वमन करना चाहिए, तो ये केस में क्या कर सकते हैं? 15 दिन का मैंने ट्रीटमेंट अभी रसपाचक रक्तपाचक वैसा कुछ वर्णादि कषाय टैबलेट ऐसा दे के भेजी हूँ, तो कैसा जा सकते हैं आगे? एक मेरा प्रश्न है सर।
बहुत अच्छी केस मैडम ने हमारे सबके सामने रखी है। आयुर्वेद का सिद्धांत है पुरुषम पुरुषम वीक्ष्य, हर पेशेंट डिफरेंट है। आप मैंने जो पेशेंट देखे वो अलग थे, आपके पास अभी पेशेंट है वो अलग है, बाकी सब लोग शेयर कर रहे हैं तो अलग है। ये अवस्था कहीं ना कहीं जब आप हिस्ट्री दे रहे हैं कि उनको ट्यूबरकुलोसिस की हिस्ट्री है, तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे रखना है कि धातु क्षय हुआ है, यहाँ पे ज्यादा हम और अपतर्पण नहीं कर सकते। कहीं ना कहीं हमें जो यहाँ धातु क्षय को ध्यान में रखते हुए चिकित्सा देनी है। रस का बहुत ज्यादा मात्रा में क्षय भी हो जाता है तो भी उसका आर्तव पे परिणाम दिखाई देता है। आप आर्तव क्षय के लक्षण अगर देखेंगे सुश्रुत में जो दोष धातु मल वृद्धि क्षय के लक्षण है सुश्रुत चार स्थान सूत्र स्थान में, तो उसमें जो वर्णन है आर्तव क्षय वो कहीं ना कहीं PCOS से जुड़ता है। और वहां पे उन्होंने तत्र संशोधनम आग्नेय द्रव्यानाम विधिवत उपयोगः जब जो बताया है, तो वहां पे नीचे डल्हन लिखते हैं कि संशोधन का अर्थ यहाँ पे हमें वमन लेना है, विरेचन नहीं लेना है। क्यों? तो विरेचन से पित्त का क्षीण होगा, पित्त क्षीण होने से और आर्तव का क्षय होगा। हमें पित्त बढ़ाना है ना कि पित्त को कम करना है। तो इस तरीके से जो है कि आपके रुग्ण में मुझे लगता है कि आप कहीं ना कहीं भस्म संकल्पना है, जैसे अभ्रक भस्म है, सुवर्ण भस्म है, ऐसे जो देके वहां पे धातु क्षय जो है उसको कम करने की कोशिश कीजिए। और ये बहुत कम कालावधि, अभी आपने 15 दिन का ट्रीटमेंट के लिए, इसे ज्यादा समय रुग्ण के लिए लग सकता है, तो अवस्था अनुसार आप चिकित्सा उनमें कर सकते हैं और धीरे धीरे सब चीजें नॉर्मल लेवल में आएंगी, ऐसा मेरा विश्वास है।
जी सर, मगर इसके साथ मैं कुछ नस्य प्रतिमर्श नस्य के जैसा चालू कर सकती हूँ, क्योंकि ऑलरेडी जी स्टार्ट करती हूँ तो
डेफिनेटली ये धातु क्षय जो है, मतलब यहाँ पे पक्षाघात में हम जो टिपिकल चिकित्सा करते हैं वैसे हम नस्य, कर्णपूरण, तर्पण या फिर जो है कि शिरोअभ्यंग, ये सारी चीजों का वहां पे हम उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिए कि जो भी हम दवाइयां देंगे, मतलब जो घृत या फिर तेल यूज करेंगे वो बल्य हो, लेखन करने वाले नहीं हो, बल्य हो, इस तरीके से हम उनका इस्तेमाल डेफिनेटली कर सकते हैं।
क्योंकि सर सिस्ट तो बहुत ज्यादा है सर, और उनका अभी भी शादी हुआ है 2 साल में, तो फिर मैं सिस्ट ज्यादा वो लोग तो निकाल देंगे उस सिस्ट को, मतलब ओवरीज को निकाल देंगे। I don't want to, मतलब उन लोगों को निकालने का नहीं सोच रही हूँ, तो इसलिए कर्षण द्वारा साथ में जो आपने बोला है ना रसायन ट्रीटमेंट रख के मैं आगे बढ़ सकती हूँ, और अपानवात और प्राणवात का दोनों ध्यान में रख के मुझे ट्रीटमेंट करना है, सही है ना sir?
Yes exactly, yes.
Okay, thank you so much sir. And और एक केस मैं पूछ सकती हूँ मैडम?
और एक केस जो है granuloma of left parietal lobe sir, brain में है एक, वो कैल्सिफाइड कुछ सिस्ट है लेफ्ट, उसके लिए उसको गिडीनेस, वॉमिटिंग ना सभी है सर, नोजिया रहता है, बहुत सुस्त रहती है। 35 इयर्स का फीमेल पेशेंट है और उसको सेम एग्जैक्टली लेफ्ट साइड में शोल्डर, फ्रोजन शोल्डर जैसा हमेशा वो पहले आती थी मेरा, और लाक्षणिक चिकित्सा जो आयुर्वेदिक तरफ से होता है वो ट्रीटमेंट लेके जाती थी, ओरल मेडिकेशन, क्योंकि वो अफोर्डेबल नहीं थी तो पंचकर्म के लिए वो लोग रेडी नहीं थे। लोकल एप्लीकेशन के लिए कुछ तेल दी थी, उनका लाक्षणिक चिकित्सा अच्छा था, मगर जैसा ये granuloma of left parietal lobe हो गया तो वो शोल्डर पेन उनका गया है। तो मैं क्या दे सकती हूँ सर? यहाँ पे रुक्ष है, कठोरता है, वात प्रधानता है सर कफस्थान में, तो कुछ नस्य वगैरह तो प्लान कर रही हूँ सर, मतलब क्या करूँ, I have not yet started.
लेखन चिकित्सा ही प्राधान्यता आपको करनी है। और कैसे होता है कि बहुत बार व्याधि का स्वरूप हमें ध्यान में रखना होता है, और ऐसे ट्यूमर कंडीशंस में जो है कि थोड़ा सा प्रोग्नोसिस देख के ही हमें ट्रीटमेंट करनी होती है। और आयुर्वेद भी कहता है कि सारे व्याधि जो है वो सुख साध्य नहीं, सुख साध्य, कष्ट साध्य, याप्य और अनुपक्रम, ऐसे चार प्रकार आयुर्वेद खुद कहता है। तो कौन सी अवस्था में है वो देख के आप चिकित्सा कर सकते हैं। बहुत बार पेशेंट को ओपनली कहना कि इस हद तक हम ट्रीटमेंट कर पाएंगे, इससे आगे नहीं रिजल्ट्स मिल पाएंगे, वो भी पेशेंट के लिए काफी होता है, तो वो कीजिए। एंड कोई भी, हम आयुर्वेद की विशेषता है कि कोई भी डिसीज के लिए एक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है नहीं, हम अपने अपने एंगल से देख सकते हैं। तो आप जिस तरीके से विचार करके उसको ट्रीट कर रहे हैं उसको कुछ समय के लिए वो कंटिन्यू कीजिए, उतना ही काफी है।
धन्यवाद सर, नमस्ते।
हेमाशा, वैद्य हेमाशा जी।
नमस्कार सर, आपका व्याख्यान बहुत ही इंफॉर्मेटिव था। एक मेरी पेशेंट है पीसीओएस की और बहुत ही कृश है। 3-4 महीने से मैं उनको दवाई दे रही हूँ। हिर्सुटिज्म का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अभी उनकी शादी तय हुई है तो वो कम दिनों में रिजल्ट प्राप्त करना चाह रहे हैं। तो आपके अनुभव से पीसीओएस में हिर्सुटिज्म वगैरह जो उपद्रव आए होंगे तो उसमें आपकी चिकित्सा का क्या सोच रही है और कितना प्रभावी तरीके से हम उनको हेल्प कर सकते हैं?
काफी अच्छा सवाल है। मेनली जो हिर्सुटिज्म हमने पढ़ा था कि वहां पे इंक्रीज एंड्रोजेंस होते हैं, जो हॉर्मोन्स होते हैं वो लेवल्स चेंज होने के ये लक्षण प्राप्त होते हैं। एक तो ऐसी अवस्था में अगर स्थूल रुग्ण है तो फिर वमन का हम डेफिनेटली विचार कर सकते हैं। अगर कृश रुग्ण है तो बस्ती, विशेष करके मात्रा बस्ती का योग बस्ती एक बार करवा लीजिए, लेकिन उसके बाद में हफ्ते में 2 या 3 दिन कंटिन्यू नहीं, गैप देके एक एक दिन बाद, एक एक दिन बाद जो है सहचर तेल का आप मात्रा बस्ती अगर लॉन्ग टर्म तक, लॉन्ग टर्म यानी टोटल ऐसे जो है कि 20 या 30 मात्रा बस्ती आप प्लान करते हैं तो डेफिनेटली इसमें रिजल्ट्स आते हैं। और क्योंकि कैसे होता है कि जो एंड्रोजेंस लेवल जैसे कम हो जाएंगे तो अपने आप वो बाल चले भी जाते हैं। एक्सटर्नल हमें लोकल एप्लीकेशन से बहुत ज्यादा रिजल्ट्स नहीं मिलते, तो एक बार लेवल्स नॉर्मल हो जाए तो ये सारे रिजल्ट्स आते हैं। तो इसलिए बस्ती का एक बहुत अच्छा यहाँ पे रोल होता है। और स्थूल रुग्णों में PCOS में वमन का अच्छा रिजल्ट्स मिला है, तो डेफिनेटली अवस्था अनुसार, ऋतु अनुसार, स्थानानुसार भी हम चिकित्सा कर सकते हैं।
सर वो रुग्ण पंचकर्म इच्छुक नहीं है, अफोर्डेबल नहीं है, तो बार बार मुझे वही बोलती है कि पेट में से दवाई देके अच्छा कर सकते हैं और टाइम लिमिट कम है, 3-4 महीने में करना है, तो आपके हिसाब से।
वही ऐसी कंडीशंस जैसे मैंने कहा कि अभी वेलंकर सर के क्लिनिक में हमने स्टूडेंट लाइफ में देखा है कि पंचकर्मा में बहुत प्रॉब्लम होती थी, अफोर्डेबिलिटी या फिर कहीं पे मेल डॉक्टर है फीमेल पेशेंट है, वो तो प्रॉब्लम होती थी। तो जो मात्रा बस्ती वाला फॉर्मूला है ना, आप उसके लिए तो पेशेंट को कह सकते हैं कि हफ्ते में सिर्फ आपको 5 मिनट का काम है, खाना खा के आना है दोपहर या फिर रात आपकी क्लिनिक के अवधि अनुसार, और फिर वो जो है 60-80 ml, 80 ml भी बहुत ज्यादा हो गया, 60 ml के आसपास जो है आप सहचर तेल का मात्रा बस्ती दे सकते हैं। ऐसे हफ्ते में 2 बार तो उनको कह सकते हैं, और ऐसे 3-4 हफ्ते भी वो करवाते हैं तो भी काफी अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। और एक बार रिजल्ट्स मिलने शुरू हो गए तो पेशेंट होते, सारी चीजें सिर्फ औषधियों से साध्य होंगी ऐसे नहीं है, आप सभी एग्री करेंगे। और आजकल एक लोगों की गलत धारणा हो रही है कि पंचकर्म ऑपरेशन की तरह वन टाइम है, मैंने एक बार करवाया तो हो गया, 5 साल पहले मैंने पंचकर्म करवाया था, अभी मुझे कोई जरूरत नहीं, तो ये भी गलत चीज है। हम कहते हैं कि स्वस्थ व्यक्ति में पूरे साल में 3 बार पंचकर्म करवाने हैं, व्याधि अवस्था अनुसार या फिर ऋतु अनुसार। व्याधित पेशेंट के लिए तो वो बार बार करवाने पड़ते हैं, पैरालिसिस के पेशेंट्स में तो हम लॉन्ग टर्म तक पंचकर्म करवाते हैं। तो ये थोड़ा सा काउंसलिंग भी जरूरी है। और ऐसी कंडीशंस में मैं मानता हूँ कि बहुत बार अफोर्डेबिलिटी या काफी सारी दिक्कतें होती है, तो मात्रा बस्ती का डेफिनेटली उसमें रिजल्ट्स हैं।
धन्यवाद sir, thank you so much.
धन्यवाद सर। वैद्य उज्ज्वला जी ने चैट बॉक्स में एक मैसेज किया हुआ है, थायराइड पेशेंट ठीक होने के बाद एज रसायन क्या कल्प विचार करे अपुनर्भव के लिए निदान परिवर्जन के साथ?
दो चीजें हैं कि एक तो निदान परिवर्जन तो शुरू से ही करना है हमें, जब से हम चिकित्सा शुरू करेंगे तो तब से करना है। प्रमुखतः निशापान एक हेतु होता है बहुत सारे रुग्णों में कि सोने से पहले या जस्ट सोते समय पानी पीना, दूध पीना, ये स्पेशली नॉर्थ इंडिया में एक प्रचलन है कि रात को सोते समय दूध पी के सोते हैं, तो ये निशापान हो जाता है, ये प्रमुखता बंद करना है, या फिर बाकी जो भी हेतु उनको बंद करना है। रसायन अवस्था के लिए एक तो थायराइड के लिए पेशेंट के रिजल्ट्स आने के बाद भी 2-2 महीने बाद मैं 2 बार पेशेंट को कहता हूँ कि आप टेस्ट करवा लीजिए, मतलब ड्यूरिंग ट्रीटमेंट 2-2 महीने में मैं TSH check करवाते रहता हूँ, और बाद में जब नॉर्मल होने के बाद जब हम ट्रीटमेंट स्टॉप करते हैं तो उसके 2-2 महीने बाद 1 या 2 बार तो फिर मैं पेशेंट को एडवाइस करता हूँ कि आप कीजिए, तो वो एक करवाना है। रसायन आप अपनी इच्छा अनुसार या रुग्ण के इसका दे सकते हैं। अगेन रस धातु का विचार, रक्त धातु का विचार, रसायन का हम अगर विचार करें तो सुवर्ण कल्प हम यहाँ पे सुवर्ण मालिनी वसंत या फिर सुवर्ण युक्त कोई और कल्प हम दे सकते हैं, क्योंकि सुवर्ण रसगामी है, रक्तगामी है, त्वचा के लिए अच्छा है। तो पूरे थायराइड के ये कंडीशन के लिए जो है कि एक अच्छा रसायन का उसमें उपयोग हो सकता है, या फिर बाकी भी जो है हम नित्य रसायन कल्प देते हैं उनका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अभ्रक भस्म का हम इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे कल्प है जो हम रसायन करके दे सकते हैं।
धन्यवाद। वैद्य प्रीति गोथवाल जी का चैट बॉक्स में मैसेज है, sir I have right shoulder pain since many months, please suggest me treatment.
Okay, ऐसे सवाल आते तो थोड़ा सा मैं डर जाता हूँ।
हाँ, I think Preeti ji, Manoj sir ji का फोन नंबर दिया गया है चैट बॉक्स में, आप उनसे पर्सनली कनेक्ट कीजिए, because सिर्फ एक शोल्डर पेन से डायग्नोसिस करना बहुत मुश्किल है, दिक्कत है। डायग्नोसिस के लिए और भी कहीं कहीं डिटेल्स चाहिए होंगी, तो I would suggest you connect with Vaidya Manoj sir ji on a personal level. ठीक रहेगा ना सर जी?
श्योर, जो मैं कहने वाला था वेदा जी ने कह के ये क्या है, यहाँ पे किसी के भावनाओं को ठेस पहुंचाने का कोई उद्देश्य नहीं है मेरे लेवल पे या आयोजकों की तरफ से, लेकिन ये बातें हम सभी वैद्य जानते हैं कि इसमें बहुत सारी चीजें जुड़ी हो सकती हैं, तो सभी का विचार करके हम उस पर बाद में चर्चा कर सकते हैं।
जी वैद्य जी
अभी मीटिंग में कुछ और उस पर प्रश्न ले सकते हैं अगर समय है तो।
जी जी वैद्य मुकेश कुमार जी ने हैंड रेज किया हुआ है। वैद्य मुकेश जी, आप अनम्यूट होकर अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उन्होंने चैट बॉक्स में भी मैसेज छोड़ा हुआ है।
हाँ, नमस्कार सर।
नमस्ते सर।
हाँ सर, एक क्वेश्चन था सर। एक पेशेंट है सर, 7 इयर्स की सर। सर मायोपैथी डायग्नोस हुआ है सर उसको।
ओके,
सर कुछ इन्वेस्टिगेशन भी हुआ है सर, उसमें CPK या CPK MK sir test भी लगभग जो है वो 13,700 से ऊपर रेंज है सर। तो सर अभी प्रॉब्लम ये है बच्ची में सर, जैसे कि अभी यदि वो चलते चलते गिर जाती है सर, वो अभी प्रॉब्लम लगभग 6 महीने पहले डायग्नोस हुआ उसे, तब से स्टार्टिंग में नहीं था। और यदि वो उठती है बैठने के बाद में सर तो उसको सहारा लेके उठना पड़ता है। तो सर इसमें किस प्रकार से पंचकर्म के द्वारा सर पूरा मैनेजमेंट अपने कर सकते हैं सर? मैंने अभी षष्ठशालिक पिंड से सर स्टार्ट किया है पेशेंट को, अभी 10-12 दिन हुए हैं अभी। बाकी और सर इसमें क्या कर सकते हैं आप मार्गदर्शित करें सर।
श्योर, बहुत अच्छा सवाल मुकेश जी ने पूछा है। इस पे एक मैं सभी के लिए जानकारी देना चाहूंगा कि बहुत बार हमारे दृष्टिकोण से व्याधि होता है, यानी कि वात की वृद्धि हो गई, पित्त की वृद्धि हो गई, ये हो गया, लेकिन क्षीण दोषों से भी व्याधि होते हैं, क्षीण दोष या धातुओं से व्याधि होते हैं, ये बहुत बार, बहुत कम बार हम सोचते हैं। और ये अगर हम ज्यादा बार सोचना चाहते हैं या इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो क्षीण दोष चिकित्सा नाम के एक बुक पब्लिश है, वासा अंदनकर शास्त्री जी जो विदर्भ से थे, उनका ये बुक पब्लिश है, तो आप जरूर उसमें पढ़ें। तो उसमें चर्चा की गई है क्षीण दोष और धातुओं के बारे में कि क्या वो व्याधि उत्पादन कर सकते हैं, उनके एग्जाम्पल्स है और फिर चिकित्सा है। अभी जो सेकंड पार्ट सर का मतलब था, सर ने पूछा कि ऐसी कंडीशन है, मायोपैथी है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी चिल्ड्रन में बहुत कॉमन है और जो सीपी के लेवल्स होते हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसी कंडीशंस में रुग्ण जब हमारे पास आता है तो अभी ये शुरुआत है, तो जो सिर्फ लॉस ऑफ बैलेंस हो रहा है, आगे चल के जो है पेशेंट चलने फिरने में भी असमर्थ हो जाता है, व्हील चेयर में से घुमाना पड़ता है, इतनी तक नौबत हमने पेशेंट्स देखे। तो ऐसी कंडीशंस में जो ऑलरेडी आपने लाइन ऑफ ट्रीटमेंट शुरू कर दिया है सर, सर्वांग स्नेहन, स्वेदन और शस्यशाली पिंड स्वेद, क्योंकि मांस धातु की चिकित्सा करनी है सर हमें। मांस क्षीण है, आपको वो जानना है, मांस पाचक योग दीजिए, मांस धातु को बल्य करने वाले चिकित्सा जो भी है, शतावरी है, अश्वगंधा है, बला है, जो भी बल्य योग है वो अग्नि सापेक्ष आप उनको दे सकते हैं। पंचकर्म में मैंने जो जितने भी देखा है सर, सर्वांग स्नेहन स्वेदन, शुरू में योग बस्ती और फिर बाद में यापन बस्ती। आजकल यापन बस्ती के किट्स भी आते हैं रेडीमेड अवेलेबल, तो हमारे लिए इजी हो जाता है यापन बस्ती देना। तो यापन बस्ती और पिंड स्वेद, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। और कुछ कंडीशंस में जरूरी पड़ने पर अग्निकर्म का भी हम सहारा ले सकते हैं, not a daily basis, लेकिन 15 दिन में, महीने में एक आध बार जो है हम कर सकते हैं। बाकी तो ये जो आपकी लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है, आप एकदम सही दिशा में जा रहे हैं। यापन बस्ती आप ऐड करेंगे तो ज्यादा फायदा होगा। और अभ्यंतर चिकित्सा में मांस धातु बल्ली चिकित्सा करनी है, इतना ही हमें याद रखना है।
जी thank you sir.
सर यापन बस्ती सर कितना ml तक यूज कर सकते हैं और कितने दिन तक कर सकते हैं?
यापन बस्ती सर को दीर्घकाल देना है, वय की अवस्था अनुसार पंचकर्म के बुक्स में आपको टेबल मिल जाएगा कि कौन से एज में कितना ml तक हमें देना है। यापन बस्ती में हम सर हमें मेनली ध्यान रखना है कि नॉर्मल बस्ती की तरह जैसे निरूह बस्ती देते हैं और वो तुरंत 5-10 मिनट पर बाहर आ जाता है, वैसे आना अपेक्षित नहीं है। वो अगर धारण होता है तो ज्यादा बेहतर है। तो जैसे हम आईवी देते हैं, सलाइन देते हैं, उस तरीके से अगर हम ड्रिप बाय ड्रिप देते हैं तो वो ज्यादा बेटर होगा, उससे ज्यादा समय तक धारण होता है। या स्लोली भी आप जो है कि उसको धीरे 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 पुश कर सकते हैं, जो नॉर्मल तरीके से हम बस्ती देते हैं। लेकिन बस्ती धारण होना वहां पे अपेक्षित है और छोटे बच्चों में ज्यादा मात्रा अपेक्षित है ही नहीं सर, लेकिन जो भी मात्रा देते हैं वो धारण होगी, यह आप देखेंगे तो उसके बेस्ट रिजल्ट है सर।
जी
और 2 हफ्ते 3 हफ्ते तक तो मिनिमम देना है, एक 7 दिन में कुछ नहीं होगा सर।
जी जी सर जी, thank you sir, बहुत अच्छा मार्गदर्शन किया आपने, thank you sir.
वैद्य कीर्ति देव का क्वेश्चन है चैट बॉक्स में, a case of secondary infertility with anovulatory cycle, low AMH level, please guide.
Anovulatory cycles बहुत मतलब कॉमनली इनफर्टिलिटी में हम देखते हैं। क्या होता है कि पीरियड्स तो 2 महीने 3 महीने में आ जाते हैं, पेशेंट को लगता है सब सही है, ठीक है ना, दो देरी से आते हैं, लेकिन अनओवुलेटरी है तो फिर कंसेप्शन हो ही नहीं पाएगा और इनफर्टिलिटी उसकी वजह से होती है। AMH levels और ये सारी चीजें हैं कहीं ना कहीं जो हमने चर्चा की पिट्यूटरी लेवल से जुड़ी हुई है। यहाँ पे शिरोधारा, नस्य या फिर इन सारी चीजों का हम अच्छे से अगर उपयोग करते हैं तो उसके रिजल्ट है। तो चिकित्सा भी उसी अनुसार करनी है, शामक कल्प हम दे सकते हैं, स्ट्रेस फैक्टर को कहीं ना कहीं हमें दूर करना है, काउंसलिंग करना है। और इनफर्टिलिटी के पेशेंट्स तो हम सभी जानते हैं कि सबसे इम्पेशेंट अगर कोई होते हैं तो ये इनफर्टिलिटी के पेशेंट होते हैं, और 2-4 महीने एक जगह ट्रीटमेंट ले ली, फिर से डॉक्टर चेंज कर लिया, ऐसे करते रहते हैं। कोई भी एक जगह पे वो एलोपैथी हो, आयुर्वेद हो, होम्योपैथी हो, 6 महीने साल भर ट्रीटमेंट ले तो मैक्सिमम टाइम उनको रिजल्ट मिलते हैं, लेकिन उनका प्रॉब्लम यही होता है कि वो ज्यादा देर टिक नहीं पाते, वो एक व्यावहारिक प्रॉब्लम होती है। लेकिन जो भी ट्रीटमेंट है इस तरीके से आप कर सकते हैं।
धन्यवाद। डॉक्टर सुविधा परब जी का प्रश्न है, what can be used to increase AMH levels?
वही कि हम सिम्टमेटिक नहीं जा सकते कि ये दवाई आपको AMH बढ़ाएगी, ये कम करेगी, ये चीज आपको, ये गोली आपको हाइपोथायरॉयडिज्म में देनी है, जैसे अल्ट्रॉक्सिन देते हैं या थायरोनॉर्म देते हैं, वैसे कोई एक पर्टिकुलर दवाई हम नहीं दे सकते। हम संप्राप्ति का विचार करना है, दोषों का विचार करना है कि कौन सी अवस्था है, कौन से स्रोतस में हमें जाना है और चिकित्सा करनी है। बस संतर्पणोत्त है, अपतर्पणोत्त है, मुझे यहाँ पे पोषण करना है, मुझे यहाँ पे लेखन करना है, इतना मुझे जानना है और अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट करनी है। ये सारा मतलब इतना जो आयुर्वेद का नॉलेज है तो उसके सामने हमारा नॉलेज तो बिंदु मात्र भी नहीं है।
तो इसमें और हम नहीं कह सकते कि यही सही है गलत है, बहुत सारी चीजें काम कर सकती है। हमें सिर्फ विचार करना है कि मुझे कहाँ तक काम करना है, कैसे काम करना है, कोई पर्टिकुलर नहीं है। पिछले कुछ सालों से हमारे, मैं जिस कॉलेज से अटैच हूँ वहाँ पे थायराइड पे काम हो रहा है, डायबिटीज पे काम हो रहा है, पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट है वहाँ पे रिसर्च वर्क चल रहा है। तो हर बार जो है कि अलग अलग दवाइयों के रिजल्ट्स है। थायराइड के लिए तो कांचनार गुड़िका से लेके अलग अलग मेडिसिन के रिजल्ट्स आए हैं। तो एक पर्टिकुलर कोई दवाई, जैसे हम कहते हैं कि बुखार है पैरासीटामोल ले लीजिए, वैसे कोई एक पर्टिकुलर दवाई हम नाम नहीं ले सकते। आपका अगर निदान परफेक्ट है तो आपकी दवाई भी डेफिनेटली काम करेगी और रिजल्ट्स आएंगे, इतना तो श्योर है।
डॉक्टर प्रदीप गवली जी, आप अनम्यूट होकर प्रश्न पूछ सकते हैं।
नमस्ते सर, मैं डॉक्टर प्रदीप गवली नासिक से बात कर रहा हूँ। मेरा आवाज़ सुनाई दे रहा है आपको?
यस सर, आप बोलिए नहीं, बोलिए। हाँ हाँ सर।
यस। तो अभी एक कल मेरे पास एक पुणे से ग्लायोमा यानी ब्रेन ट्यूमर के पेशेंट आ रहे हैं। उसके पहले भी मैं ग्लायोमा के पेशेंट को ट्रीटमेंट दे रहा हूँ। तो मेरी लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में बताता और कोई सजेशन गाइडेंस आप दे तो अच्छा रहेगा। तो ये जो पेशेंट को मैं अभी ट्रीट कर रहा हूँ वो न्यूरोलॉजिस्ट के गाइडेंस के साथ ट्रीटमेंट दे रहा हूँ। उनमें से मैंने हर एक मैं कैंसर के पेशेंट को बस्ती देता हूँ। बस्ती यानी अनुवासन निरोह, उसके बहुत अच्छे रिजल्ट मुझे मिले हैं, which is confirmed by allopathic super consultant of that faculty. तो बस्ती नस्य दे रहा हूँ मैं, और उसके साथ सोलापुर के वैद्य नुसया बागेवाड़ीकर, उनका भी मुझे मार्गदर्शन मिला था। तो उनके कहने से के अनुसार मैं हिरक वस्त्र इस्तेमाल करता हूँ। तो उसके साथ और क्या ट्रीटमेंट देना जरूरी है तो आप बताइए।
प्रदीप सर को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि ये केस सर ने आप हम सबसे शेयर की। इसमें सर मैं और कुछ जोड़ना नहीं चाहूंगा, बस बस्ती के रिजल्ट के बारे में मैं कहना चाहूंगा कि आपने कहा कि व्यवहारिक है कि बस्ती की हमने और रिजल्ट्स मिले। बहुत बार ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि अरे ब्रेन में ट्यूमर है, हम बस्ती दे रहे हैं, बहुत बार ये क्वेश्चन आता है। तो एक ही मैं सबको कहना चाहूंगा कि गट ब्रेन एक्सिस, इसके बारे में अगर हम पढ़ते हैं या जानकारी लेते हैं तो इसको बहुत अच्छे से हम एक्सप्लेन कर पाएंगे। एलोपैथी पॉइंट ऑफ व्यू आज इस पे बहुत काम चल रहा है कि हमारा इंटेस्टाइन और हमारा ब्रेन, इन दोनों का ड्यूअल कनेक्शन है, टू वे कम्युनिकेशन है, दोनों एक दूसरे को रिस्पॉन्ड करते हैं।
तो हम जो कहते हैं आयुर्वेद में कि पक्वाशय ये वात का प्रमुख स्थान है, और पक्वाशय पे अगर हम काम करते हैं, हमारे आचार्य उपमा देते हैं कि जैसे किसी पेड़ की जड़ में हम पानी देते तो पूरे पेड़ को पानी देने की जरूरत नहीं, पूरे पेड़ में वो पानी चला जाता है। वैसे अगर हम पक्वाशय में दी हुई औषधि पूरे शरीर में फैलती है, तो इसको जो है बहुत अच्छी तरीके से हम गट ब्रेन एक्सिस द्वारा हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आप कभी न्यूरोलॉजिस्ट को बता सकते हैं कि ये गट ब्रेन एक्सिस के कंसेप्ट हमारे आयुर्वेद में है और that's why मेरी बस्ती रिजल्ट्स दे रही है। अस्थि मज्जा सिद्ध घृत या फिर ऐसी दवाइयां जो अस्थि मज्जा काम करने वाली शुक्रगामी भी दवाइयां हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अगेन बहुत बार हमें व्याधि का प्रोग्नोसिस देखना होता है, कुछ बहुत ज्यादा तो नहीं मैं कहूंगा, लेकिन कुछ जो भी कैंसर के पेशेंट्स मैंने ट्रीटमेंट करने की कोशिश की, सारे तो ठीक होने वाले नहीं थे, लेकिन जितना भी चिकित्सा करने का अवधि मिला उसमें रुग्ण जो है कि उसका लाइफ एक्सपेक्टेंसी थोड़ी बढ़ गई और जो लाइफ वो इजी हो गई थी। बस इतना ही, उसमें बहुत बार कीमो के साइड इफेक्ट है वो कम हो गए या बाकी चीजें कम हो गई, इतना ही रिजल्ट हम दे पाए, क्योंकि बहुत बार टर्मिनल कंडीशन, टर्मिनल स्टेजेस में पेशेंट हमारे पास आता है, ये भी एक है। डॉक्टर सरदेशमुख सर का बुक कैंसर के लिए पब्लिश हो चुका है कि अलग अलग कैंसर के केसेस उन्होंने दिए हैं और उसके रिजल्ट्स कैसे मिले और ट्रीटमेंट क्या दी है उसका उन्होंने विवेचन किया है। वो बुक का भी आप जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। कैंसर माझा सांगाती, शायद मैं गलत नहीं हूं तो वो उसका नाम है। डॉक्टर सरदेशमुख सर जो पूना वाघोली के हैं, उनका वो बुक पब्लिश्ड है।
वो और एक बात बताता हूँ इस पेशेंट के बारे में। ये पेशेंट 2 बार उनका ऑपरेशन हो चुका है और अभी न्यूरो सर्जन ने बताया कि अभी ऑपरेशन का कुछ फायदा नहीं, नामुमकिन है, यानी एलोपैथी में कुछ भी अभी ट्रीटमेंट शेष नहीं रही है। तो अभी ये चैलेंजिंग केस है आयुर्वेद के लिए अभी, इसलिए मैंने आपको पूछा। और मेरा और एक भाग्य है कि डॉक्टर सरदेशमुख सर हमारे प्रोफेसर ही थे, मैं जब पुणे में पढ़ता था।
Okay, great sir, great.
धन्यवाद। वैद्य सुधा भल्ला जी का प्रश्न है, in children suffering from MD what can we do in these by Ayurveda?
Children suffering from
MD, MD ही लिखी है वो, पता नहीं क्या।
Sir muscular.
Muscular dystrophy होगा।
डिस्ट्रोफी, हाँ।
muscular dystrophy की हमने अभी चर्चा की थी मैडम, वही है कि मांस क्षय पकड़ के हम उसको ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ड्यूकेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के केसेस हो या बाकी केसेस हो, सारे में मांस क्षय के लक्षण मिलते हैं, सीपी के लेवल्स रेज मिलते हैं, तो वही चिकित्सा मांस के बल्यगामी चिकित्सा हमें करनी है, कहीं ना कहीं रसायन चिकित्सा करनी है, वही करना है। और बहुत सारे केसेस तो सेल्फ लिमिटिंग होती है, कुछ ऐसे कंडीशंस है कि जिनमें हमें जो है याप्य या फिर कष्ट साध्य की तरफ जाते हैं, उसमें यापन बस्ती का एक बहुत अच्छा रिजल्ट है।
सर ऐसे 13 साल का एक बच्चा है जो मस्कुलर डिस्ट्रॉफी से सफर्ड है, व्हील चेयर पे है, तो ऐसे बच्चे का प्रोग्नोसिस क्या हो सकता है अगर हम ऐसे इस टाइम पे ट्रीटमेंट भी स्टार्ट कर देते हैं तो?
देखिए अभी 13 साल है, कम उम्र में है, तो मेरे ख्याल से और बाकी सीपी के लेवल्स और बाकी चीजें भी देखनी होगी, क्लिनिकली भी देखना होगा, लेकिन ऐसे केसेस हो जाते हैं। मैंने खुद एक केस जब मैं इंटर्नशिप में था तो खुद मैंने एक केस देखी थी, ट्रीट करने का मुझे सौभाग्य मिला था। तो वो तो मतलब मुझसे 2 साल छोटा, यानी एक 15, 16, 17 साल का कॉलेज गोइंग स्टूडेंट था, और अचानक से उसको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, मतलब वो वीकनेस डेवलप होने लगा। सीढ़ियों से चलते चलते वो 2-4 बार गिर गया, तो उसकी वजह से उसके मन में भय उत्पन्न हुआ और फिर घूमना फिरना बन गया, और he was very obese at that time. तो वो भी एक बहुत चैलेंज था कि ऐसे भारी भरकम या फिर ज्यादा वजन होने की वजह से भी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी चलने घूमने में, तो उसको भी कहीं पे कम करना है, मांस धातु को भी बल करना है। तो ऐसे उस पेशेंट में जो है कि मैं चिकित्सा करने वाला वैद्य नहीं था, I was a kind of परिचारक एट that time. तो वो परिचारक होने की वजह से जो है कि वहां पे जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट थी वो मैंने ऑब्जर्व की। तो मेनली सर्वांग स्नेहन, स्वेदन, योग बस्ती, कटी बस्ती, यापन बस्ती, शिरोधारा, इन सब का वहां पे इस्तेमाल हुआ। तो आप अपने अकॉर्डिंगली लक्षण और व्याधि अवस्था अनुसार चिकित्सा कर सकते हैं।
Thank you sir.
Doctor Suvidha Parab पूछ रही हैं, what can be done in a case diagnosed with fibromyalgia?
देखिए मैडम, आज बहुत चैलेंजिंग केसेस मुझे यहाँ पे मिल रहा है और कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं फिर से स्टूडेंट लाइफ में और वाइवा देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ऐसे नहीं है, मैं मजाक कर रहा था, आप कोई बुरा मत मानिएगा। आज के हमारे लेक्चर का टेक होम मैसेज होना चाहिए कि डायग्नोसिस कुछ भी हो, लेकिन उसके लक्षण क्या है ये तो हम सभी जान सकते हैं। उन लक्षणों का आयुर्वेदिक विवेचन क्या करेंगे, कौन से दोष से जुड़े हुए, कौन से धातु से जुड़े हुए, कौन से स्रोतस या मल से जुड़े हुए, और फिर कहीं ना कहीं ये संतर्पण है या अपतर्पण है, इतना ध्यान में रखना है और चिकित्सा करनी है। चिकित्सा हम शुरू शुरू में जो हमें याद हो या फिर जो हमें लगे वो कर सकते हैं, फिर धीरे धीरे किसी और से पूछ के ऐसे तद्विद्य संभाषणों में आयुर्वेद व्यासपीठ जो है हमारा जो मतलब स्टूडेंट लाइफ है, ऐसे क्लिनिकल मीटिंग्स यहाँ पे हमने अटेंड की। अब यहाँ पे वेदा मैडम है, वो हमारी एक बैच सीनियर है, तो ऐसी बहुत सारी क्लिनिकल मीटिंग्स डोंबिवली में ये हमारा सौभाग्य रहा कि हमने वो अटेंड कर पाए और काफी सारी चीजें हमें जानकारी प्राप्त हुई। तो ऐसे क्लिनिकल मीटिंग्स अटेंड करके, तद्विद्य संभाषा करके आप इसमें जो है कि ट्रीटमेंट में चेंज कर सकते हैं। बाकी इसमें अगेन वही होगा कि जब तक पेशेंट के डिटेल्स या बाकी सारी चीजें नहीं देखे तो उस पर डायरेक्टली कमेंट करना या ट्रीटमेंट बताना ये शायद गलत हो।
सर, उज्ज्वला जी जानना चाहती है आपकी पुस्तिका रचनात्मक अवयव अध्ययन कहाँ पर उपलब्ध है?
वो एक्चुअली वो जो पुस्तक है उसमें हमारे सारे जितने सॉफ्ट ऑर्गन्स है उनका आयुर्वेदिक विवेचन लिखा है, क्योंकि हम एनाटॉमी में लीवर पढ़ते हैं तो एक्सटर्नल फीचर से लेके सारी चीजें प्राप्त होती है। तो यकृत का पूरा आयुर्वेदिक विवेचन हमारे संहिताओं में जितना आया है उस पुस्तक में दिया है। तो जो वैद्य अलॉन्ग विथ अप्लाइड एनाटॉमी, तो अगर चाहते तो आप मुझे व्हाट्सएप के द्वारा संपर्क कीजिए, वो कुरियर द्वारा पुस्तक मैं आपके पास पहुंचा दूंगा।
जी धन्यवाद मनोज सर जी। तो मैं सभी से अनुरोध करूंगी कि अगर किसी को भी अगर कोई और प्रश्न है, शंका है, तो आप मनोज सर से उनके नंबर पे प्लीज कांटेक्ट कीजिएगा। मैं Ayurved Vyaspeeth Benglore शाखा की ओर से केंद्रीय कार्यकारिणी अध्यक्ष वैद्य श्रीमती रजनी गोखले मैडम जी का, उपाध्यक्ष श्री वैद्य मनोज, उपाध्यक्ष वैद्य श्री मल्हार जोशी सर जी का, हमारे आज के वक्ता वैद्य Manoj Jagtap जी सर जी का, केंद्र कार्यकारिणी के जो भी सदस्य आज उपस्थित रहे उनका, वरिष्ठ सभी वैद्यगण और एवं सह वैद्यगणों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। वैद्य Manoj Jagtap जी आज आपने अपना वक्त निकालकर हमारा अपना कीमती समय निकालकर हमें संबोधित किया, इसके लिए मैं आपकी बहुत बहुत आभारी।